हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज की क्लास के लिए बहुत देर से बहुत बच्चे वेट कर रहे थे, बहुत बच्चों ने इसके लिए रिक्वेस्ट भी करी थी। तो आज हम लोग ये क्लास लेके आए हैं। क्लास थोड़ी सी लंबी होगी, आप लोग यहाँ पे जुड़ सकते हैं। जब तक बच्चे यहाँ पे जुड़ेंगे मैं आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे दूंगा कि आज हम लोग करेंगे क्या यहाँ पे। तो ये लिंक हम लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दिया है। अगर आप लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं बता दूं, ये सेशन आप लोगों का जो फाइनेंस Accounts Assistant का पेपर है, जेकेपी एसआई का पेपर है, एसआई फाइनेंस का है, पटवारी का है, या कोई भी एग्जाम आपका जो जे एंड के में होगा उसके लिए ये सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रीजन क्या है मैं आपको बता सकता हूँ। जो भी पेपर कंडक्ट हुए हैं जेकेएसएसबी के द्वारा, हर एक शिफ्ट में अगर आपके पेपर में ये सेक्शन इंक्लूडेड है जे एंड के की history, geography, culture, economy, tourist destination, तो ये आपको जरूर पूछा जाएगा। और बहुत क्वेश्चंस पेपर में ऑलरेडी पूछे गए थे। तो जब तक बच्चे यहाँ पे जुड़ रहे हैं मैं आपको एक ओवरव्यू यहाँ पे दे देता हूँ। जो 6 मार्च को हम लोगों का एग्जाम है फाइनेंस Accounts Assistant का, इसके लिए हम लोगों ने कहा था कि 5 टेस्ट आप लोगों के लिए हमारी टीम लेके आएगी, जो सारे के सारे अपलोड हो चुके हैं ट्रिपल एस ऐप पे। आप लोग चाहें तो वो दे सकते हैं, बट मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करूंगा कि 3 मार्च के बाद अगर हो सके तो कोई भी टेस्ट मत देना। वो लास्ट मिनट स्ट्रेटेजी मैं आपके लिए 3 मार्च को लेके आऊंगा कि लास्ट के 2 दिन 3 दिन किस तरीके से यूटिलाइज हम लोग इसको कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप लोग जेकेपी एसआई के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको बता दूं जेकेपी एसआई के हार्ड कॉपी अगर आपको चाहिए बुक की तो आप लोग ऑलिवबोर्ड के आ, ले सकते हैं, अमेजॉन पे आपको मिल जाएगी, वहां पे सर्च करना JKP SI book by Oliveboard. या अगर आपको एक कोर्स चाहिए, देखो अभी हम लोग आपको बता दें ओवरव्यू जब तक बच्चे जुड़ रहे हैं, बहुत जल्द हम लोग यहाँ पे शुरुआत करने वाले हैं एक चीज की, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा सेकंड एस होता है यानी कि स्ट्रेटजी। अभी तक जो आप लोगों को ऐप पे मिला है वो है स्टडी प्लान, किस तरीके से चीजें पढ़नी है किस तरीके से नहीं। अब स्ट्रेटेजी पे हम लोग काम करेंगे, चीजों को किस तरीके से अटेम्प्ट करना है, एमसीक्यू सीरीज या वो सब आप लोगों ने देख लिया होगा, बहुत सारी सेक्शंस के हम लोग शुरू कर चुके हैं। और साथ ही साथ जो जम्मू से हैं बच्चे, आप लोगों को बता दूं महाशिवरात्रि स्पेशल डिस्काउंट जो आपको 2 मार्च तक था वो आपको 3 तक मिल जाएगा। तो आप लोग अगर आ सकते हैं तो आप लोगों की मर्जी है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, मोस्ट welcome. और 3 तारीख को ही हम लोग लाइब्रेरी में रखेंगे गाइडेंस सेशन, जो कि हमारा होगा फाइनेंस Accounts Assistant के बच्चों के लिए। तो जो बच्चे वो हमारी लाइब्रेरी के बच्चे देख रहे हैं तो आपको भी बता दूं आप वहां ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, अब ज्यादा डिले नहीं करेंगे, बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो देखो ये मैप ऐसा है जो आपके दिमाग में इस समय होना चाहिए, क्या क्या क्वेश्चंस पेपर में बनते हैं वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि रिवीजन किस तरीके से होगी। मैं आपको बता देता हूँ, हम लोगों ने 20 डिस्ट्रिक्ट को पढ़ा था, तो आज हम लोग जो चीजें करेंगे इसमें क्या होगा, यहाँ पे नो your state वाली वीडियो लो प्लीज सर। हाँ आज नो your state ही है बेसिकली। आज हम सारे डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेंगे, किस तरीके से करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। पहले मैं आप लोगों से 5 से 7 क्वेश्चन हर एक डिस्ट्रिक्ट पे पूछूंगा, ठीक है, उसके बाद आप लोग देखते हैं कि कितना आंसर इसका कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको हर एक डिस्ट्रिक्ट, जैसे मान लो कठुआ पे आप लोगों को 20 मिनट की वीडियो मिली थी, तो ये कोशिश करूंगा पांच मिनट में आपको एक पूरा ओवरव्यू कि पेपर में क्या लेवल के क्वेश्चंस आए हैं, किस तरीके से चीजें आई हैं, वो सब यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आज हम लोग इस तरीके से क्लास को कंटिन्यू करेंगे, इसमें बहुत मजा आएगा और मैं आपको गारंटी देता हूँ पेपर में चार से पांच क्वेश्चंस मिनिमम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और दूसरी चीज यहाँ पे क्या है, दूसरी चीज जो आपको आ, मैं एक और बता दूं, यहाँ पे चार से पांच क्वेश्चंस तो आप लोगों को दिखेंगे ही, लेकिन एक और चीज का यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये इसके बाद आपको इस सीरीज के बाद आपको नोट्स को भी पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा एमसीक्यूज की फॉर्म के बगैर, बिना एमसीक्यूज के। पहली अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट, हम लोग इस ऑर्डर में शुरू करेंगे। पहले हम आएंगे कठुआ पे। तो कठुआ डिस्ट्रिक्ट के बारे में अगर हम बात करें, सबसे पहले चलते हैं तो चार से पांच एमसीक्यूज मैं आप लोगों से यहाँ पे पूछूंगा। एमसीक्यूज के बिना ऑप्शंस के होंगे, आप लोग देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर कर पाएंगे। कठुआ डिस्ट्रिक्ट से हम लोग इसको शुरू करेंगे। मैक्सिमम बच्चे अगर जुड़ चुके हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो, फिर हम इसको शुरू करेंगे। और आज बीस की बीस डिस्ट्रिक्ट को हम यहाँ पे खत्म करेंगे एक ही बार में। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों को मुझे बताना है कि कठुआ डिस्ट्रिक्ट से हम लोग चीजों को शुरू कर रहे हैं, तो स्टार्ट करते हैं। उन्नीस सौ इक्कीस से पहले कठुआ डिस्ट्रिक्ट को किस नाम से जाना जाता था? अब यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को जो है ध्यान से इसके आंसर्स करने हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला एमसीक्यूज आप लोगों के पास है और क्वेश्चन मैं पूछूंगा डिस्ट्रिक्ट शुरू करने से पहले, उसके बाद पूरा रिवाइज मैं यहां पे कराऊंगा। किस नाम से जाना जाता था कठुआ डिस्ट्रिक्ट को, आप लोग बताएंगे, जल्दी से बताओ। जसरोटा, बिल्कुल सही है, इसको मैं एक बार लिख देता हूं। जसरोटा किस नाम से, डिस्ट्रिक्ट के नाम से कठुआ को जाना जाता था, बिल्कुल सही। इसके अलावा मेरे को एक चीज बताओ, यहां पे एक ग्रीक जियोग्राफिकल जो थे, पेन एक सेकेंड रुकिएगा, मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लूं फिर हम इसको स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एक ग्रीक जियोग्राफर थे जिन्होंने कठुआ के बारे में स्पेसिफिकली मेंशन किया है। पहले मुझे बताओ उनका नाम क्या था, जिन्होंने कठुआ के बारे में मेंशन किया है उनका नाम बताओ। उसके बाद हम लोग चलेंगे, मैं आपको क्विक एक ओवरव्यू दूंगा, पांच मिनट में सारी की सारी ये डिस्ट्रिक्ट हम लोग कर लेंगे, एक एक डिस्ट्रिक्ट को करेंगे दस दस मिनट लगा के। क्या नाम था? बिल्कुल सही, क्या नाम है? स्टारबो। ये नाम याद रखना, ये वो क्वेश्चन है जो जेकेएसएसबी पूछता है। तीसरी चीज, अब यहां पे एक पेंटिंग्स ऐसी हैं जो कि बहुत फेमस हैं, उन्हें कौन सी पेंटिंग कहा जाता है? ये पेपर जेकेएसएसबी ने तीन से चार बार पूछा है अलग अलग शिफ्ट में। जल्दी से पहले इसका आंसर बताओ, कौन सी पेंटिंग्स हैं जो कि काफी फेमस है यहाँ पे। ये आपका आर्ट एंड Culture जो है ना, उसमें ये क्वेश्चन भर भर के पूछा गया है आप लोगों से। स्टारबो बिल्कुल सही है, ग्रीक जियोग्राफर थे, बसोली पेंटिंग्स हैं।
बिल्कुल सही। अब लास्ट क्वेश्चन पूछूँगा, फिर मैं आपको एक ओवरव्यू दूँगा पूरी की पूरी डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे। एक और है यहाँ पे बताओ कौन से ऐसे भगवान थे या कौन से आ, कहा जाता है आ, भगवान थे जो जामवंत से बचने के लिए स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है कि इस एरिया में आए थे जामवंत से बचने के लिए। अब ये चीज जो है ये अब देखते हैं कितने लोगों को पता है। ये मैंने पढ़ाया हुआ है आप लोगों को, पांडवाज में महाभारत में आप लोगों को देखने को मिला था। कौन से लॉर्ड थे, कृष्णा, रामा, अब ये बता दो, ये स्पेसिफिकली इस जगह के बारे में फेमस है चीज। जो बच्चे लिख रहे हैं कि जेकेपीएसआई में यूक्रेन रशिया पे आएगा, ऐसा नहीं होगा। हाँ, मे बी आपसे यूक्रेन की कैपिटल पूछी जा सकती है जेकेपीएसआई में, कृष्णा, लॉर्ड कृष्णा, तो ठीक है, बहुत खूब। अब हम बात करेंगे एक जल्दी से ओवरव्यू पे जो हम लोगों ने पढ़ा है। बहुत खूब तैयारी बहुत अच्छी है आप लोगों की। अब ध्यान से सुनिएगा, जो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, हो सकेगा तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लेना अलग से, आपके एक शॉर्ट नोट्स बन जाएँगे पेपर के लिए। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूँ, पेपर में जो चीजें आएँगी उसी पे काम करेंगे। कठुआ किन किन जगह से सराउंडेड है तो आप लोगों को इतना आइडिया हो जाएगा मैप के साथ भी, तभी मैंने हर एक डिस्ट्रिक्ट के साथ मैप रखा है। जब आप कठुआ में एंटर करते हैं तो जम्मू, डोडा, उधमपुर या सांबा आप इसको कह सकते हैं। जम्मू इसीलिए क्योंकि स्टेट की कैपिटल है, नॉर्थ वेस्ट में आता है डोडा, उधमपुर, पंजाब, पाकिस्तान, हिमाचल प्रदेश। इसके अलावा ये फेमस क्यों है, क्योंकि पंजाब से मिलता है, तो जो एग्रीकल्चर एरिया है यहाँ का काफी फेमस है। पेपर में ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ट्रेडिशनल लैंग्वेज जो डोगरी है हमारी, आपको ज्यादातर कठुआ के एरिया में देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट चीज अगर हम बात करें, अब यहाँ पे जो चीजें हैं ये इंपॉर्टेंट है। अब क्या चीजें मैं आपको बताता हूं। जो जोध सिंह थे अंडोत्रा क्लैन के, उन्होंने क्या किया था बेसिकली यहाँ पे आए थे। अंडोत्रा क्लैन कहाँ का है, तो ये 2000 साल पहले माइग्रेट हुए थे, कहाँ से, हस्तिनापुर से कठुआ में। अब पेपर में क्वेश्चन क्या आएगा, हम डायरेक्ट उसी पे बात करेंगे। पेपर में क्वेश्चन ये बन सकता है कि अंडोत्रा क्लैन जो है यहाँ पे आया था। एक तो बन सकता है कि किस जगह पे, कठुआ डिस्ट्रिक्ट में। दूसरा क्वेश्चन बन सकता है पेपर में कि कहाँ से आए थे, हस्तिनापुर से आए थे, तो ये आप लोगों को याद रखना है। इसके अलावा जोध सिंह के बेसिकली तीन बेटे थे जिनका नाम था तरफ, इन्होंने तीन हैमलेट्स बनाए थे, तरफ तजवाल, तरफ मंजली, मंजाली और तरफ बजवाल। अब जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे इनके बाद जो आपने देखा तजवलिया राजपूत, बजवलिया राजपूत या जो खनवलिया राजपूत है, ये सब कास्ट आती है अंडोत्रा क्लैन की। क्वेश्चन पेपर में एक्सपेक्टेड होगा आपको किससे पूछा जाएगा, अंडोत्रा क्लैन से, ठीक है। पहला पॉइंट तो ये नोट करिएगा। अंडोत्रा, जो बच्चे कहने की ब्लर है वीडियो, तो आपको बता दूँ, सेटिंग्स पे जाओ, सेटिंग्स आपके यहाँ पे ऐसे बना होगा, सेटिंग्स पे जाके पिक्चर क्वालिटी पे क्लिक करोगे, एडवांस सेटिंग्स पे जाओ, आपका वो क्वालिटी जो अभी वहाँ पे ऑटो आ रहा है उसको एडवांस पे जाके 360 या 240 पे कर दो, आपको दिख जाएगा, ठीक है। जो ब्लर आपको दिख रहा है। एमसीक्यूज मैं आपको बताऊँगा मैं यहाँ क्यों नहीं करा रहा।
इसके अलावा अब नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जो पेपर में पूछा जाता है। 1921 से पहले कठुआ डिस्ट्रिक्ट का को किस नाम से जाना जाता था? जसरोटा डिस्ट्रिक्ट के नाम से। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लेना, नोट डाउन कर लेना, आप लोगों को याद रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब इसके अलावा यहाँ पे जो चीजें एग्जाम में पूछी जा रही हैं, जो पूछी जाएंगी वही करेंगे। अगर आपको डिटेल में पूरी वीडियो देखनी है तो आप लोग कठुआ की सेपरेट डिस्ट्रिक्ट देख सकते हो। अब ग्रेट हिस्टोरियंस ने क्या कहा था कि जो एंशिएंट History में अगर हम जाएं तो दो पावरफुल एम्पायर थे आपको, एक अभिसारा जो आपको पुंछ में देखने को मिलेगा, इस पे हम पुंछ डिस्ट्रिक्ट जब डिस्कस करेंगे तब, और एक कठा हुई। अब यहाँ पे अगर हम बात करें स्ट्राबो की, मैंने आपको स्ट्राबो के बारे में पहले बताया, नोट डाउन करना, करना ग्रीक जियोग्राफर थे, इन्होंने डिस्क्राइब किया था कठोई को as a mighty republic of that area. अब कहां पे है, किस रिवर पे है? रावी रिवर पे, ठीक है। रावी रिवर के किनारे पे आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो ज्यादातर पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है बसोली पेंटिंग्स के ऊपर। बसोली पेंटिंग्स कहां पे मिलती हैं, किस जगह पे मिलती है? बसोली एक जगह है, टाउन है कठुआ डिस्ट्रिक्ट का, जो अपनी पेंटिंग्स के लेके काफी ज्यादा फेमस है। और जो जामवंत के बारे में मैंने आपको बताया कि बचने के लिए लॉर्ड कृष्णा यहाँ पे आए थे और सेपरेट, अ, यहाँ पे कहा जाता है कि विजिट भी की है पांडवास ने बहुत बार। अब नेक्स्ट पे आते हैं, जो पेपर में क्वेश्चंस बना है कठुआ से, मैं एक आपको ओवरव्यू जल्दी से दे दूं। पेपर में या तो क्वेश्चन बनेगा आपका, अब यहाँ पे ना हम कोशिश करेंगे कि साइड पे लिखते जाएं जो चीजें आपको शॉर्ट नोट्स किस तरीके से बनाने हैं। पहला, कठुआ में क्या है आपका अंडोत्रा क्लैन, ताकि पेपर से एक दिन पहले या सुबह पंद्रह मिनट पहले भी अगर आप लोग जाओगे तो आप लोगों को गलती नहीं होगी, ठीक है। पेपर से पहले आप लोग कर लोगे। अंडोत्रा क्लैन, बसोली पेंटिंग्स, ठीक है। जो लॉर्ड कृष्णा वहां पे आए थे किससे बचने के लिए? जामवंत से। बुलेट पॉइंट्स में अब आपको नोट्स बनाने हैं इसी लेक्चर के साथ। नेक्स्ट पे आते हैं Tourist Dest जो काफी ज्यादा फेमस थी यहाँ पे। अ, <clears throat> एक सेकेंड, कमेंट सेक्शन में कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि ओपन मेरिट का Cut off क्या होगा, तो मैं आपको वो बाद में हम पेपर के बाद डिस्कस करेंगे। टूरिस्ट प्लेसेस पे यहाँ पे मैं बताऊंगा पेपर में क्या क्वेश्चन पूछा गया है। चत्रगला जो है ये बेसिकली टनल है। अब आप लोग मुझे बताओ कि कठुआ को किस डिस्ट्रिक्ट से जोड़ती है। अब यहाँ पे एमसीक्यूज मैं आपको इस तरीके से पूछूंगा। अब आप लोगों को ये आंसर बताना है पहले। बसोली my home town बिल्कुल सही, जो कह रहे हैं पहली सैलरी आपकी मुझे नहीं चाहिए, आप लोग अगर देना चाहोगे तो किसी को दे देना। किसके साथ जोड़ती है? डोडा के साथ। अब यहाँ पे ये चीजें हैं जो आपको क्विक रिवीजन में हेल्प करेगी, जो चीज अगर आप भूल भी गए हो तो आपको याद रहेगी। इसके अलावा सुकराला माता टेम्पल बहुत फेमस है, याद रखना। पेपर में जो क्वेश्चन पूछा गया है, एक तो जोड़ियां वाला, वाली माता, सरथल, चंचलोट माता टेम्पल बनी जो जगह है बहुत इंपॉर्टेंट है। अटल सेतु आपको दिखता है कहां पे? कठुआ में। पहला पॉइंट। चत्रगला टनल किस किस को जोड़ती है? बिल्कुल सही, 6.8 किलोमीटर, अ, कुछ बच्चे 6.8 लिख रहे हैं, कुछ 6.2 लिख रहे हैं, तो इसको हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। अब कुछ 6.5 लिख रहे हैं, तो आ जाओ यहाँ पे। पहली डिस्ट्रिक्ट कौन सी हम लोगों ने कर ली? कठुआ। जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, I hope यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा। पेपर में इसके अलावा नहीं पूछा जाएगा, मैं आपको आज भी गारंटी देता हूँ। कठुआ से चलते हैं अब हम लोग सांबा की तरफ। आ, सांबा के थोड़े से क्वेश्चंस मैं आप लोगों से पूछूंगा, थोड़ा सा कोशिश करूंगा कि लेवल इसका मैं आप लोगों से डिफिकल्ट बना के पूछूं। आ, तो पहले आप लोग मेरे क्वेश्चंस का आंसर करना यहाँ पे, फिर हम लोग इस सीरीज को आगे करेंगे कंटिन्यू, ठीक है। सांबा डिस्ट्रिक्ट की अब हम बात करेंगे। सांबा डिस्ट्रिक्ट का पहले मेरे को आप बता दो कि आ, फेमस किसके लिए है ये? सांबा डिस्ट्रिक्ट किस चीज के लिए ज्यादा फेमस है? सिटी ऑफ क्या कहा जाता है इसे, जल्दी से बताओ। सांबा को पुरथू को मिनी गोवा कहा जाता है, सही है, ये भी याद रखना। सिटी ऑफ क्या कहा जाता है? शीट्स। किसको कहा जाता है? सांबा को। पेपर में बहुत बार पूछा गया है। डायरेक्ट हम इसी पे चलते हैं ताकि आपको एक क्विक ओवरव्यू यहां से मिल जाए, जो चीजें इंपॉर्टेंट होंगी याद रखना। पहला पॉइंट याद रखना, सांबा को प्रिंसिपली एस्टेब्लिश किसने किया था? 1400 एडी के दौरान किसने किया था? मलदेव ने। पेपर में क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछा जा चुका है। जिन चीजों को सर्कल कर रहा हूं याद रखना, साथ साथ में रिपीट करते रहो। अगर आपके पास ये नोट्स पढ़े हैं तो भी, नहीं भी है तो भी। अगर आपसे पूछा जाए सांबा डिस्ट्रिक्ट का फाउंडर कौन है, सांबा डिस्ट्रिक्ट का फाउंडर है कौन? मलदेव। पहला पॉइंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसके साथ शादी की ये चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लखनपुर कहां पे है? कठुआ में है। जो राय साधु थे उस समय के आ, इनके यंगर सन थे, इन्होंने शादी की थी किसके साथ? यहाँ पे सारी चीजें लोकल ट्राइब के साथ, ये चीजें पेपर में नहीं पूछी जाएगी। पहला पॉइंट याद रखना। सांबा जम्मू की सुप्रीमेसी के अंडर कब आया, और ये क्वेश्चन पेपर में एज it is पूछा गया है, सेम याद रखना। जम्मू जो है, जो सांबा जम्मू की सुप्रीमेसी के अंडर आया हरिदेव के दौरान, उनके पीरियड के दौरान 1816 एडी में। ये क्वेश्चन जो सर्कल कर रहा हूं, अगर इनके आंसर पता है तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। 1816 एडी में सांबा जम्मू के सुप्रीमेसी के अंडर आया और 1822 में सुचेत सिंह जो थे, जो यंगर ब्रदर थे गुलाब सिंह के, उन्होंने उन्हें ही राजा बना दिया गया बांद्रलता का और सांबा का। सांबा 22 मंडी के लिए बहुत फेमस है। अब ये पॉइंट जो है ना, यहाँ पे थोड़ा सा मैं अलग से लिख देता हूं। पहला, मलदेव थे जो मेन फाउंडर थे। दूसरी चीज, सांबा जम्मू की सुप्रीमेसी के अंडर कब आया? जम्मू की सुप्रीमेसी के अंडर आया था ये 1816 एडी में। कौन थे उस समय? उस समय थे हरिदेव। नेक्स्ट, सुचेत सिंह के बारे में चीजें याद रखना। सुचेत सिंह के बारे में चीजें पूछी गई हैं, पूछी जाएंगी, कंफर्म है ये चीजें। अगर सांबा पे क्वेश्चन बना, पहला 22 मंडीज के लिए काफी फेमस है, सिटी ऑफ शीट, तो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया ही था, ठीक है। 22 मंडीज जो है ये एस्टेब्लिश किसने की थी, ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा गया है, ये की गई है सुचेत सिंह के द्वारा, ठीक है। 1846 में क्या हुआ था? जम्मू कश्मीर में आया था, गुलाब सिंह जी लेके आए थे और इंटीग्रल पार्ट बना दिया था जे एंड के का। पहले अलग अलग प्रिंसली स्टेट्स थी ये सारी, ठीक है।
जो यहाँ पे लिखे ना लास्ट मंथ चार दिन की स्ट्रेटेजी, इन सबको मैं हाइड कर दूंगा चैनल से। प्लीज फोकस करो यहाँ पे, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आपके Cut off क्या जाएगा उससे ज्यादा। अब थोड़ी सी चीजें याद रखना जो पेपर में पूछी जाएंगी, डायरेक्ट पेपर में जो चीजें मैं कह रहा हूं कि पूछी जा चुकी हैं, वो ऐसा नहीं है कि प्रीवियस ईयर पेपर, वो आपके जो जूनियर असिस्टेंट का जनवरी में हुआ या दिसंबर या नवंबर में हुआ उनमें पूछा गया है, और यहां पे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। ब्रिगेडियर रजिंदर सिंह जी का नाम याद रखना, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाएगा किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, सांबा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। फर्स्ट गैलेंट्री अवार्ड थे, विनर थे इंडिपेंडेंट इंडिया में, महावीर चक्र इन्हें मिला था, और इन्हें ही क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है सेवियर ऑफ कश्मीर भी। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है ये, और राजपूत वॉरियर्स के लिए काफी फेमस था, लेकिन इनमें भी जो सबसे ज्यादा नाम इंपॉर्टेंट है वो है ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह जी का। इन्हें महावीर चक्र मिला था और साथ ही साथ इन्होंने इन्हें सेवियर ऑफ कश्मीर। अब पेपर में क्या कहते हैं, पेपर में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किसे सेवियर ऑफ कश्मीर के नाम से जाना जाता है। अब वहां पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, वहां पे याद रखना सेवियर ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता था, तो वो कहा जाता था ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह जी को। ठीक है, ये चीजें पता भी होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग यहाँ पे सांबा की अगर मैं बात करूं, अब देखो सिटी ऑफ शीट्स हम लोगों को पता है कि पेपर में पूछा गया है, सिटी ऑफ शीट दो से तीन बार पेपर में आया है, लेकिन सिटी ऑफ शीट इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि फेमस क्यों है। अब पेपर में जरूरी नहीं है आपको ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाए कि Samba is also known as city of sheet. Paper में आपको पूछा जाएगा कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट ऐसी है जो कि ट्रेडिशनल कैलिसियो प्रिंटिंग या फिर जो लोकल डाइज है या वुडन ब्लॉक से जो ब्लॉक प्रिंटिंग होती है वेव्ड क्लॉथ पे या फैब्रिक पे, अब जरूरी नहीं है पेपर में आपको बेडशीट लिखा हुआ दिखे, क्योंकि जेकेएसएसबी है थोड़ा सा चेंजेस तो लाने की कोशिश करेगा ही पेपर में, तो इस फॉर्म में भी पूछा जा सकता है। तब कंफ्यूजन नहीं रखना, तब ये मत सोचना कि प्रिंटिंग की बात की गई है या यहाँ पे पूछा गया है पेंटिंग्स की तरह कुछ, तो वहां पे कंफ्यूजन मत रखना, कठुआ मत मार करना। ये बात हो रही है सांबा की, जिसे ही हम लोग इसी वजह से सिटी ऑफ शीट्स भी कहते हैं। तो ये पॉइंट जो हम लोगों ने उस लेक्चर में मिस कर दिया था, यहाँ पे I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन पेपर में अभी हाल ही में पूछा है जूनियर असिस्टेंट की एक शिफ्ट में, ठीक है। जेकेपीएसआई में भी जरूर आपको दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे इस पर्टिकुलर सेक्शन से, ठीक है। जल्दी पे आते हैं, दो से अभी दूसरी डिस्ट्रिक्ट की चलिए, हमें काफी ज्यादा चीजें करनी है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट Tourist Dest की बात करें तो बाबा चमियाल जी का जो zero line border India and Pakistan पे दिखने को मिलता है, वहां पे मेला होता है हर साल, ये याद रखना। चीची माता मंदिर और उत्तर बेनी, उत्तर बेनी को एक और नाम से जाना जाता है, जल्दी से बोलो।
और साथ ही साथ यहाँ पे आपको बाबा सिद्ध गोरिया श्राइन या फिर नरसिंह जी टेंपल भी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये चीजें याद रखना सांबा के रिलेटेड काफी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में ये क्वेश्चंस बहुत बने हैं, जो बने हैं मैंने आपके साथ सारे डिस्कस कर दिए। जल्दी से एक ओवरव्यू दूंगा फिर नेक्स्ट पे चलेंगे क्योंकि टाइम कम है, आज हमें सारी चीजें कवर करनी है, ठीक है। छोटा काशी परमंडल को कहा जाता है, आ, ये भी याद रखना। परमंडल को किस नाम से जाना जाता है? परमंडल को कहा जाता है छोटा काशी के नाम से, ये भी याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे ओवरव्यू देने की जरूरत नहीं है, मैंने दे दिया साथ साथ में, कवर हो गया है। एक बार जल्दी से मैं बता देता हूँ, एक मिनट लगेगा। मलदेव ने बेसिकली इसको फॉर्म किया था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो सांबा डिस्ट्रिक्ट हरिदेव के टाइम पे 1816 एडी में पार्ट बनी थी सुपरमेसी ऑफ जम्मू के अंडर। सुचेत सिंह आए, यंगर ब्रदर थे गुलाब सिंह के, जिन्होंने की 22 मंडीज को एस्टेब्लिश किया। साथ ही साथ अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट कब अनाउंस हुई, 27 अक्टूबर 2006, ये भी पूछा गया है पेपर में। और साथ में ब्रिगेडियर रंजिंदर सिंह जी को सेवियर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। और बाबा चंबियाल जी का जो zero line Indo Pak border है वहां पे जो मेला लगाया जाता है वो भी पेपर में पूछा गया, ये Tourist Dest में आता है। और सांबा को सिटी ऑफ शीट्स भी कहा जाता है, क्यों? इस प्रिंटिंग की वजह से। अब आते हैं थोड़ा सा और, अब यहाँ पे हम लोग कठुआ कवर कर चुके हैं, कठुआ से जम्मू सांबा पहुंच चुके हैं और सांबा से चलेंगे जम्मू की तरफ। जम्मू में पहले चार क्वेश्चंस मैं आपसे पूछूंगा, फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे डायरेक्ट एक क्वेश्चन को ऊपर मतलब पूरा रिवाइज करेंगे। अब पहले मैं आपसे तीन से चार क्वेश्चन पूछूंगा जम्मू के रिलेटेड। जम्मू बड़ी डिस्ट्रिक्ट है, थोड़ा टाइम लगेगा इसको, तो कोशिश करेंगे जल्दी से। सबसे पहले मेरे को एक चीज बताओ, आ, जो क्वेश्चन पेपर में आपसे पूछा गया है या पूछे जाने के चांसेस ज्यादा हैं तो उस पर आते हैं। आ, सबसे पहले मेरे को आप लोग एक चीज बताओ जो कि अगर हम बात करें ओरिजिनल कैपिटल किसे कहा जाता था अखनूर का? अब इसका आंसर पहले आप लोग बताओ जल्दी से, ओरिजिनल कैपिटल किसे कहा जाता था अखनूर का? जल्दी से आंसर दो, फिर हम लोग चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जम्बू लोचन फाउंडर बिल्कुल सही है, जो जो चीजें पता आप लोग लिख लो। उत्तर बेनी का दूसरा नाम नहीं पूछना था मैंने, परमंडल का ही पूछना था, वो छोटा काशी था, ठीक है। सिटी ऑफ टेम्पल्स कहा जाता है। आ जाओ, क्या थी अंबरा ओरिजिनल कैपिटल जो मानी जाती थी। इसके अलावा मेरे को एक और चीज बता दो आप लोग जल्दी से, जम्मू की अगर मैं बात करूं तो जम्मू में जो बाहू फोर्ट है वो किसने कंस्ट्रक्ट किया था? Bahu fort was constructed by, जल्दी से बताओ फिर हम आगे चलेंगे क्योंकि आज बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट करनी है। अभी हमारी तीसरी डिस्ट्रिक्ट है, आज क्यों बारह क्यों ना बच जाए लेकिन सारी आज ही खत्म करके जाएंगे। जल्दी से बताओ।
क्वेश्चन बताओ, बाहू फोर्ट किसने कंस्ट्रक्ट किया था? बाहुलोचन ने। बिल्कुल सही है, ये क्वेश्चंस पेपर में पूछे गए हैं, याद रखना अच्छी बात है अगर आपको ये पता है। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर की, तो चलो अब एक बार ओवरव्यू पे ही चलते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, यहाँ पे सारी चीजें कवर हो ही जाएंगी। जम्मू की अगर हम बात करें तो जम्मू की अगर हम, जो कहा जाता है, जो कहानी सुनाई जाती है, बेसिकली राजा जम्बूलोचन जो थे उनके विजन के अकॉर्डिंग काफी सारे टेम्पल, चार तो मैं आज ही घूम के आया हूँ क्योंकि आज महाशिवरात्रि है, सभी लोगों को हैप्पी शिवरात्रि जो भी ये बच्चे लेक्चर्स देख रहे हैं। आ, अब इन्होंने इनका क्या था कि जो ग्लिटरिंग शिखर्स थे वो काफी होने चाहिए आसमान को छूते हुए, dot the sky city sky line, creating the ambience of holy and peaceful city, city of temples. सब लोगों को पता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि जम्मू को सिटी ऑफ टेम्पल्स कहा जाता है, ये हमारी विंटर कैपिटल भी है। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बाबे वाली माता का टेम्पल। पहला पॉइंट कहाँ पे है? बाहू फोर्ट में। बाहू फोर्ट में किसने कंस्ट्रक्ट किया है? पेपर में क्वेश्चन आया है। कितने साल पहले? तीन हजार साल पहले ये कंस्ट्रक्ट किया गया था राजा बाहुलोचन के द्वारा। और ये सेकंड मोस्ट, यानी कि अगर हम बात करें ज्यादातर कहाँ है, अब मेरे को जल्दी से बता दो वैष्णो देवी कहाँ पे है। ये क्वेश्चन कश्मीर के बच्चों को थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा। किस डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलता है माता वैष्णो देवी? रियासी डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। बाहू फोर्ट किस रिवर के किनारे पे बना है? तो वो है तवी रिवर के किनारे पे। ठीक है, ये पॉइंट यहां तक क्लियर हुआ। अब हम थोड़ा सा और इसको डिटेल में चलते हैं। पहला पॉइंट यहां पे देखिएगा, जो बाहू फोर्ट है बिल्ड किसने किया है, जो क्वेश्चन कंफ्यूजिंग कई बार हो जाता है। बाहू फोर्ट को बनाया गया है राजा बाहुलोचन के द्वारा, ठीक है, लेकिन जो बाहू फोर्ट के अंदर ही आपको बाबे वाली माता का टेम्पल यानी कि टेम्पल ऑफ महाकाली देखने को मिलता है, ये किसने बिल्ड किया है? ये किया गया है गुलाब सिंह के द्वारा 1822 में। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें existing fort as well the as the Mansabdar palace inside it was constructed in 1820, जो वापस से रिनोवेट या सब चीजें हुई थी। अब थोड़ा सा आते हैं डिटेल में। रघुनाथ टेम्पल पूछा जा सकता है कहाँ पे है, लार्जेस्ट टेम्पल इसको आप कह सकते हैं नॉर्दर्न नॉर्दर्न इंडिया का। पहली चीज किसने बनाया है, अब ये चीजें ना थोड़ी सी ट्रिकी है, थोड़ी सी मुश्किल होगी बाकी के कंपैरिजन में याद रखना है, क्योंकि काफी सारे मंदिर है और काफी फेमस मंदिर है, तो ये सब पता होना चाहिए। पहली चीज रघुनाथ टेम्पल किसने बनाया था? 1857 में राजा रणबीर सिंह ने बनाया था, इतना आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं पंचवक्तर टेम्पल जो है, और यहाँ पे एक संस्कृत लाइब्रेरी भी है। पेपर में देखो जरूरी नहीं है आपको इस तरीके से पूछा जाए, अगर एग्जामिनर को लेवल बढ़ाना होगा ना पेपर का, वो आपसे ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि रघुनाथ टेम्पल कहाँ पे किसने बनाया है, वो आपसे ये पूछेगा कि यहाँ पे हाउस ऑफ संस्कृत लाइब्रेरी जो है ये आपको किस में देखने को मिलेंगी, जहां पे रेयर संस्कृत मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, जैसे कि बसोली पेंटिंग को एक पर्टिकुलर कठुआ से पूछा जाता है, वैसे ही डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि आपको ये जो संस्कृत मैन्यूस्क्रिप्ट है ये किस टेम्पल में देखने को मिलती हैं। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं पंचवक्तर टेंपल। यहाँ मैं आज होके आया हूँ, शिवरात्रि है तो यहाँ पे याद रखना राजा गुजर सिंह ने बनाया था। कब बनाया था ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इतना ज्यादा डिटेल, इतना डीप क्वेश्चन नहीं जाएगा, बट एक ओवरव्यू के लिए याद रखना। और इसे कहा जाता है कि ये शंकराचार्य से लिंक्ड है, आ, उनकी विजिट से नाइन्थ सेंचुरी। अब देखो पेपर में एग्जामिनर को क्वेश्चंस को अगर डिफिकल्ट बनाना होगा, इजी बनाना होगा, वो पूछ लेगा कि पंचबख्तर टेम्पल कहाँ पे है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, तब तो आप लोगों को पता है कि जम्मू में है। अगर क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाना होगा तो वहां पे ये पूछ लेगा कि कौन सा इनमें से ऐसा टेम्पल है जो लिंक करता है शंकर आचार्य की विजिट को। तो ये क्वेश्चंस थोड़ा सा याद रखना। रुपए वाला मंदिर यही है, बिल्कुल सही। आ, और फेमस सेल्फ ओरिजिनेटेड शिवलिंग की वजह से ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये तो आ गया आपका पहला पॉइंट। नेक्स्ट पे हम आते हैं पीरखो टेम्पल। यहाँ भी मैं आज होके आया हूँ, शिवरात्रि, और ये सारे टेम्पल काफी पास है। एक और टेम्पल है रामेश्वरम टेम्पल, जो हमारी लाइब्रेरी से हार्डली दो मिनट की दूरी पे है, ये भी याद रखना, काफी फेमस टेम्पल है। किसने बनाया है? राजा बिरम देव ने इसको बनाया था। अब यहाँ पे पीरखो जो है ये केव है और इसे ही जामवंत गुफा भी कहा जाता है। जो बेयर हीरो था रामायण का, ये कहा जाता है कि उन्होंने यहाँ पे मेडिटेट किया था। अब देखो वही सेम चीज है, तभी हर एक टेम्पल की थोड़ी सी मैंने यहाँ पे हिस्ट्री रखी है। और यहाँ पे कहा जाता है कि एक ऐसी केव है जो डायरेक्ट अमरनाथ को निकलती है, ये भी कहा जाता है, ठीक है। अब पेपर में क्या है, इजी पूछेगा तो पीरखो किस डिस्ट्रिक्ट में है ये पूछेगा, अगर डिफिकल्ट करना होगा तो ये पूछा जाएगा कि जामवंत गुफा जो है, जो कहा जाता है वो किसे कहा जाता है, ठीक है। नहीं रहता इतना याद, कोई बात नहीं, बट पढ़ना तो है ही। नेक्स्ट पे आते हैं रानी कुल्हाड़ी देवी टेम्पल। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि राजा महाराजा रणबीर सिंह की वाइफ का नाम क्या था। उनकी वाइफ का नाम था रानी सुभा देवी, जिनके नाम पे ये रखा गया है, जो कलहुरी स्टेट से थी। पंचतीर्थी ओल्डेस्ट पार्ट है जम्मू सिटी का, आप मान के चल सकते हैं जो जम्मू सिटी पहले थी वो पंचतीर्थी से ही शुरू होती थी। पांच टेम्पल्स आते हैं क्लोज प्रॉक्सिमिटी पे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे, जो इंपॉर्टेंट है आज हम उसी को डिस्कस करेंगे। महालक्ष्मी टेम्पल महाराजा रणबीर सिंह ने बनाया था, बस इनको इतना याद रखना। आप शंभू टेम्पल देखने को मिलेगा, दूधाधारी टेम्पल, बहुत सारे टेम्पल्स है यहाँ पे, सबको याद नहीं रखना, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं बता देता हूँ। पीर मिठा टेम्पल ये आ, इस बार नहीं पूछा गया, लेकिन 2015 के जेकेएसएसबी में पेपर में पूछा गया था। पंद्रहवीं सेंचुरी में सैयद थे जिनका नाम था कुतुल आलम, इन्होंने जम्मू आए थे, कहाँ से? सवाजवार से ये आए थे यहाँ पे, और इन्होंने क्या किया था, एक आ, बनाया था ये। और यहाँ पे ये याद रखना, राजा अजय देव जी जो थे वो भी इनको शुगर और स्वीट जो थी वो आ, देते थे, या कंटेम्प्रेरी थे यहाँ पे ये, ठीक है। पहला पहला ठीक है। दूसरी चीज अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है, हम डायरेक्ट उस पर आते हैं, ये बस इतना याद रखना, पीर बुदा अली शाह साहिब कहाँ पे है, सतवारी एयरपोर्ट है। अब पेपर में क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो श्री गुरु नानक देव जी थे उनके क्लोज फ्रेंड के रूप में माना जाता है। अब देखो पेपर में एग्जामिनर डिफिकल्ट करना चाहेगा अगर, तो जम्मू से बहुत ज़्यादा आपको ये डिफिकल्ट करने के जो है ना कोशिश कर सकता है यहाँ पे, लेकिन आइडिया होना जरूरी है। जामा मस्जिद आप थोड़ा सा यहाँ से नीचे चले जाओ, आपको जामा मस्जिद दिखेगी, ओल्डेस्ट है यहाँ पे। गुरुद्वारा देखने को मिलता है सुंदर सिंह जी का, जो कि आपको दिख जाएगा। जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है अब हम डायरेक्ट उस पर आते हैं। अम्बरा बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तक पेपर में इस पे इतने क्वेश्चन नहीं बने, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि इस पे क्वेश्चन बनाया जाएगा। अम्बरा कहाँ पे है? बेसिकली कुछ लोग जो लोकल लोग हैं वो इसे पम्बरा के नाम से जानते हैं। अखनूर तहसील में ये आपको देखने को मिलेगा। अंबा जगदेव पवार ने इसको बनाया है, जो कि पवार डायनेस्टी से बिलोंग करती हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें ओरिजिनल कैपिटल ऑफ अखनूर, जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, वो किसे कहा जाता है? वो अम्बरा को कहा जाता है। और ये इकलौता बुद्धिस्ट सेंटर था जम्मू डिवीजन में अगर हम बात करें तो, इसीलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है पेपर से, ठीक है। अब ये जो है इसके अलावा ओनली अर्ली बुद्धिस्ट साइट है, अब पेपर में ये पूछा जा सकता है। मुबारक मंडी की बात करें, ये आप लोगों ने अब आपके पंचायत Accounts Assistant में पेपर में पूछा गया था उस समय, तब हमारी डिस्ट्रिक्ट सीरीज नहीं आई थी। रॉयल रेजिडेंस जो था, यानी कि मेन सीट जो थी 1925 तक कहाँ पे थी? वो मुबारक मंडी में थी। किसने मूव किया था? तो हरि सिंह ने किया था, महाराजा हरि सिंह ने इसको मूव किया था वहां से इसको। और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को gold painted bow and arrow of Shahjahan जो है वो आज भी देखने को मिलेंगे। अमर पहल पैलेस कहाँ पे है? पेपर में डायरेक्ट नहीं पूछा जाएगा किस जगह पे है, किस आर्किटेक्चर पे है, ये नहीं पूछा जाएगा। बाहू फोर्ट पे मैंने आपको बता दिया, राहु, राजा बाहू लोचन ने बनाया था। अगर पूछा जाए बावे वाली माता का टेम्पल या वो किसने बनाया था, तो वो महाराजा गुलाब सिंह ने बनाया था। अखनूर फोर्ट वापस से one of the most important site of Jammu and Jammu Jammu district specifically. Nineteen century में ये बनाया गया था, चिनाब रिवर पे है। अब देखो जम्मू में आपको दो फोर्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेंगे, एक तो बाहू फोर्ट है और एक आता है आपका अखनूर फोर्ट। अखनूर फोर्ट भी आपका 2015 में पूछा गया था किस रिवर के किनारे पे है, तो ये चिनाब में है और ये है आपका तवी पे। जो बच्चे हमारे जम्मू से नहीं हैं, बाहर से है, जम्मू के बच्चों को तो ये पता है, जो कश्मीर के हैं वहां पे कंफ्यूजन आपको हो सकती है। याद रखना राजा तेज सिंह ने इसको शुरू किया था, जो कि सन थे आलम सिंह के। 1802 में कंप्लीट किया गया था। बेसिकली शुरू किसने किया था? ये 1762 एडी में राजा तेज सिंह ने शुरू किया था, लेकिन जो उनके बेटे थे आलम सिंह, उन्होंने इसको कंप्लीट किया था 1802 में। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अखनूर फोर्ट का क्या आता है, जो इसकी टर्फ है, उन्हें किसके नाम से जाना जाता है? किशोर सिंह बुर्ज। अभी तक पेपर में ये क्वेश्चन नहीं बना, हाई चांसेस हैं कि वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल सकता है। ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में कि जो अखनूर फोर्ट की टर्फ्स हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है, तो उन्हें जाना जाता है किशोर सिंह बुर्ज के नाम पे, जो कि फादर थे महाराजा गुलाब सिंह के। ठीक है, अब एक और चीज यहाँ पे आपको पता होनी चाहिए महाराजा गुलाब सिंह, किशोर सिंह के बारे में, ये किसके क्लोज एसोसिएट थे? तो ये थे टेंथ सिख गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी के।
ठीक है, दो पॉइंट यहाँ पे याद रखना, सिख जो गुरु हैं उनका काफी क्लोज अगर हम बात करें रिलेशन है। टेंथ सिख गुरु से जो थे उनके साथ कौन थे, तो वो थे किशोर सिंह बुर्ज। और अगर हम बात करें गुरु नानक देव जी की, तो जो मैंने अभी आपको बताया यहाँ पे पीर बुधा अली शाह साहिब, तो इनका था गुरु नानक देव जी। ये पहले थे, वो लास्ट थे। और एक और श्राइन है इनका कहाँ पे, अनंतपुर साहिब, जो कि पंजाब में है। तो ये याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि कहाँ पे है, सतवारी एयरपोर्ट में अगर आप लोग कभी आए हो बाय एयर तो आप लोगों से ये चीज पूछी जा सकती है। अब थोड़े से करंट इवेंट जो अभी जम्मू डिवीजन के, जम्मू डिस्ट्रिक्ट के खासकर ज्यादा थे, सिटी चौक का नाम बदल दिया गया है, भारत माता चौक किया गया है। पेपर में क्वेश्चन नहीं पूछा गया, लेकिन एसएससी में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो चांसेस है यहाँ पे भी पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, आ, जो सर्कुलर रोड है यहाँ पे जम्मू में, उनका उसका नाम भी बदल के अटल जी रोड कर दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा आ, काफी सारी स्कीम्स निकाली गई थी। स्पैरो स्कीम जेकेएस ऑफिसर्स के लिए, पहला कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट कनाडा की हेल्प से बना रहे हैं। हाँ, अब करंट इवेंट बना ही रहे हैं तो मैं आपको एक और बता दूं, क्यूआर कोड अभी हाल ही में शुरू किया गया है इंडियन जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, वो किस प्रोडक्ट पे लगाया जाएगा, जल्दी से मेरे को बताओ इसका आंसर। जल्दी पहले मेरे को इसका आंसर बताओ, किसके, किस पे लगाया जाएगा, किस हैंडीक्राफ्ट पे वो लगाया जाएगा क्यूआर कोड, जल्दी से। पहले जो बच्चे कह रहे हैं कि साइंस के पचास क्वेश्चन मैं करवा दूंगा, वर्थ इशफाक ने आंसर लिखा है सबसे पहले जम्मू कश्मीर के जो कारपेट्स है उस पे। अब जम्मू कश्मीर न्यूजीलैंड के साथ मिलके एक और चीज कर रहा है, जल्दी से बताओ वो क्या है। जल्दी से मेरे को पहले ये बताओ, जो अभी रिसेंट फरवरी, आपको हाँ एक और चीज बता दूं, कल या परसों में जो जम्मू जनवरी और फरवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है 2022 के जे एंड के के, वो मैं आपको कवर करवा दूंगा। जल्दी से आओ। शॉल इसका आंसर नहीं, आ, इसका आंसर नहीं है, ठीक है। कारपेट्स के ऊपर क्यूआर कोड लगाया जा रहा है, शीप के ऊपर लगाया जाए, अंकुश मनास ने कहा है, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट पे आ जाओ, ये हम उस लेक्चर पे करेंगे। तीन डिस्ट्रिक्ट्स अभी हम लोग कवर कर चुके हैं आधे घंटे में, इस स्पीड से हम लोग अगर चलते रहे तो साढ़े तीन घंटे का लेक्चर होगा, बट जम्मू डिस्ट्रिक्ट काफी बड़ी थी और इंपॉर्टेंट थी तो इसको कवर करना था। तीन डिस्ट्रिक्ट्स हो चुकी हैं, कठुआ, सांबा और जम्मू हम लोग कर चुके हैं। अब हम यहां से चलेंगे थोड़ा सा टर्न लेके उधमपुर, जो कि हमारे डोगरा रूलर्स ने किया था। डोगरा रूलर्स ने कौन सा रास्ता अपनाया था, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे History भी बता दूं। वो कोशिश करते थे कि किस रास्ते से ट्रैवल करने का, वो कोशिश करते थे श्रीनगर जाने के लिए इस रास्ते से होते हुए। लेकिन जो अगर हम बात करें मुगल्स की, तो वो कौन से रास्ते से जाते थे, वो जाते थे रजौरी पुंछ के रास्ते से, ठीक है। ये चीजें हम लोगों ने करी हैं। नेक्स्ट पे आते हैं उधमपुर के ऊपर। अब जो बच्चे लिख रहे हैं उनकी सिटी है, बहुत अच्छी बात है। उधमपुर का अगर मैं बात करूं, हाँ पे थोड़ी सी स्लाइड आगे पीछे हो गई है, कोई बात नहीं। उधमपुर का नाम किस राजा के नाम के ऊपर रखा गया है, सबसे पहला तो क्वेश्चन ये पेपर में पूछा गया है दो से तीन बार ये क्वेश्चन आने के, शायद से यही क्वेश्चन, हाँ यही क्वेश्चन था जो पूछा गया था, एक ही शिफ्ट में था, ज्यादा दो तीन बार नहीं था। उधमपुर का नाम किस राजा के नाम के ऊपर रखा गया है, उधम सिंह के नाम के ऊपर रखा गया है।
क्यों इंपॉर्टेंट है अब वो बात करते हैं। देखो जम्मू की अगर मैं बात करूं तो जम्मू की अभी तक हम लोगों ने जो डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस किया, जम्मू, सांबा, कठुआ, इसमें हम लोगों ने क्या चीज़ को देखा? इसमें हम लोगों ने देखा कि क्या कितना, जैसे जम्मू Tourist Destination अगर टेम्पल्स की बात करें काफ़ी फेमस है। सांबा, कठुआ की अगर हम बात करें तो कठुआ फेमस है अपनी पेंटिंग्स को लेके। सांबा की बात करें तो बाईस मंडी आ गया यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल सकता है। यहाँ पे आपको राजपूत वॉरियर्स देखने को मिलेंगे, ब्रिगेडियर साहब की हम लोगों ने बात की। अब वहां पे बात करेंगे उधमपुर की। अब थोड़ा सा मैप पे चलो, आप लोगों को ना ऐसी चीजें ज्यादा दिमाग में रहेंगी। उधमपुर बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अगर हम बात करें जम्मू और कश्मीर की, तो यहाँ पे इसीलिए, और आपको पता है कि कश्मीर जिस हिसाब से हमारा काफी थोड़ा सा डिस्टर्ब रहता है, उस वजह से क्या है यहाँ पे आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट कैपिटल देखने को मिलती है। किसका जो हेडक्वार्टर देखने को मिलता है वो है नदर्न कमांड हेडक्वार्टर्स। ये क्वेश्चन मेरे से इंटेलिजेंस ब्यूरो के इंटरव्यू में पूछा गया था कि कौन सी ऐसी कमांड है जिसका हेडक्वार्टर्स आपको उधमपुर में देखने को मिलता है। तो उधमपुर में आप लोगों को देखने को मिलता है नॉर्दर्न कमांड का। ये फॉरवर्ड बेस सपोर्ट यूनिट है, एफबीएसयू है, इंडियन एयरफोर्स का भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक ट्रांजिट पॉइंट की तरह ये एक्ट करता है आर्म फोर्सेस के लिए, जिससे जम्मू से कश्मीर ट्रैवल करने के लिए काफी हो। अब यहाँ पे क्या है, रोड के थ्रू एन एच फोर्टी फोर यहाँ पे आता है। और यहाँ पे अगर हम एंशिएंट की बात करें तो ये जो कश्यप जी के ने लिखा है उसके बारे में पूरा मेंशन किया गया है कि किस तरीके से ये सारी चीजें हुई थी और सेपरेट एक ये चीज बन के आई थी। अब जो इंपॉर्टेंट है उस पर बात करते हैं। इंडियन रूलर्स ने इस पे काफी ज्यादा रूल किया है इस एरिया को पर्टिकुलरली। इनके इनके बाद सल्तनट्स आई हैं काफी ज्यादा। कश्मीर जो है, जो उनकी बेसिकली प्रिंसली स्टेट्स है, वहां पे आप लोग देख सकते हैं मुगल्स ने रूल किया। उसके बाद पार्टीशन ऑफ इंडिया के बाद काफी सारी चीजें हुई, पाकिस्तान ने यहाँ पे अटैक किया और उसकी वजह से जो बेसिकली यहाँ पे है इंपॉर्टेंट मिलिट्री बेसेस जो हैं यहाँ पे बनाए गए ताकि जो इंडिया को डिफेंड कर सके। अगर कल को इनकेस इन फ्यूचर, जैसे अभी यूक्रेन रशिया हम लोग देख रहे हैं, अगर कल को मान लीजिए कुछ भी ऐसी चीज होती है तो ये तैयार है यहाँ से क्विक रिस्पॉन्स फोर्स की तरह अगर हम बात करें। उधमपुर सिटी जो है कैपिटल है डिस्ट्रिक्ट की, डिस्ट्रिक्ट उधमपुर की। उधमपुर में जल्दी ही शायद आपको ट्रिपल एस लाइब्रेरी की सेकंड ब्रांच देखने को मिल जाए, वहां पे काम चल रहा है। आ, साथ ही साथ यहाँ पे आप थोड़ा सा डिटेल में चलते हैं, पेज नंबर सेकंड पे आते हैं। आ, हाँ, इंपॉर्टेंट Tourist Destination की बात करें तो यहाँ पे दो चीजें काफी इंपॉर्टेंट है जो पेपर में पूछी जा सकती हैं। पहला देविका ब्रिज, याद रखना देविका ब्रिज क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये भी रिसेंटली अनाउंस किया गया है किस ब्रिज के साथ, पुनेजा ब्रिज के साथ। ये 2020 के करंट अफेयर्स में था, ये 2021 में था। पहला पॉइंट याद रखना, देविका ब्रिज कहां पे है, देविका ब्रिज है उधमपुर में। किस रिवर के किनारे है, देविका रिवर में। देविका रिवर को किस नाम से जाना जाता है, सिस्टर ऑफ गंगा रिवर। अब मेरे को आप लोगों से ये क्वेश्चन है, पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस रिवर को कहा जाता है sister of river Ganga, sister of river Ganga कहा जाता है देविका को। और अगर आपसे पूछा जाए किसे कहा जाता है डॉटर ऑफ सन, सन मतलब सन, सूरज, सॉरी। सूर्यपुत्री किसे कहा जाता है? सूर्यपुत्री कहा जाता है तवी को। ये जो ट्रेडिशनल है ना, कई बार ये Culture में आपको पूछा जा सकता है, जरूरी नहीं है आपका जो Culture एंड हेरिटेज है आपको उसमें यही पूछा जाए। सूर्यपुत्री तवी कहा जाता है और, अ, गंगा की जो बहन है उसे देविका कहा जाता है, पहला पॉइंट। इसके अलावा, अ, यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, आपको बबोर टेम्पल्स देखने को मिलेंगे, चौंतरा, अ, चौंतरा देवी का टेम्पल, अ, जो, अ, जो टेम्पल है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, देविका रिवर के ही किन-, किनारे पे है। नेक्स्ट पे आते हैं रामनगर फोर्ट। अब ये क्वेश्चन ना बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। रामनगर फोर्ट आपसे पूछा जाए किस जगह पे है, क्या वो तब, अ, उधमपुर में है या वो रामबन में है? अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो इसका आंसर क्या होगा? नत्था टॉप, पटनी टॉप यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके पहले आप यहाँ पे बताओ, जल्दी बताओ, आ, ये जो रामनगर फोर्ट है ये आपको देखने को मिलेगा कुद रिवर के लेफ्ट साइड। किसने बनाया था? राजा सुचेत सिंह ने। राजा सुचेत सिंह के बारे में अभी तक हम लोगों ने जो चीजें पढ़ी हैं उसको एक बार जल्दी से रिकॉल कर लो। 22 मंडी कहाँ पे बनाई थी? सांबा में, ठीक है। ये क्वेश्चन बनते हैं पेपर में इसी तरीके से। पिंगला देवी का टेम्पल आपको दिखेगा, सुदमादेव टेम्पल और मानतलाई। अब यहाँ पे मानथल मैंने लास्ट टाइम लेक्चर में बोला था, बट इसका नाम है मानथलाई। जो पुराने लेक्चर्स में गलती थी वो भी यहाँ पे अब हम सारे पाप धो लेंगे। मानथलाई आपको कहाँ देखने को मिलेगी? सुदमादेवी टेम्पल और मानतलाई भी आपको उधमपुर में देखने को मिलेगी। इसके अलावा शंकरी देवता जी का मिलेगा और पंचेरी। पंचेरी बहुत इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स के रिस्पेक्ट में। क्यों? क्योंकि पंचेरी पहला टूरिस्ट विलेज था कहाँ का? उधमपुर का। इसके अलावा एक और टूरिस्ट विलेज है, जल्दी से मेरे को नाम बताओ कहाँ पे है वो और किस जगह का है, जल्दी से बताओ, पहले जल्दी से बताओ। First tourist village of, uh, Ramban, sorry Udhampur जो था वो था पंचेरी, पहला टूरिस्ट विलेज। हाँ, किसने लिया नाम? जिशान ने लिखा है जुगू खैरान। याद रखना ये जगह जुगू खैरान जो है कहां पे है? बडगाम में। ये भी टूरिस्ट विलेज है। अब पेपर में पूछा जाएगा जम्मू कश्मीर का कौन सा था? पंचेरी। उधमपुर का कौन सा था? पंचेरी पहला। बडगाम का कौन सा है? तो वो है जुगू खैरान, ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे हाँ करंट अफेयर की अगर मैं बात करूं, उधमपुर को पहला पोजीशन मिली है, ये टॉप किया है इन्होंने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में। अब ये उधमपुर के जो हमारे स्टूडेंट्स बैठे हैं वही बता सकते हैं कि क्या वाकई इतनी सड़क वहां पे बनाई गई है या नहीं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट चल रहा है यूएसबीआरएल, जिसका U stand for Udhampur, S Srinagar, B Baramulla. Paper में यह भी पूछा जा सकता है कि यूएसबीआरएल में बी क्या है, ऑप्शन में दे देगा बांदीपुरा, बडगाम, बारामूला, तो ये याद रखना, ये पूछा जा सकता है पेपर में कंफ्यूज करने के लिए। होंगे नहीं बच्चे वो बात अलग है। अब थोड़ा सा यहाँ पे आते हैं, अब थोड़ा सा यहाँ पे हम जो चल रहे हैं, देखो उधमपुर तक हम लोग पहुंच गए। जम्मू कश्मीर से अभी तक चार डिस्ट्रिक्ट हम लोग कवर कर चुके हैं, कठुआ, सांबा, जम्मू, उधमपुर हम कर गए। उधमपुर से एक डिस्ट्रिक्ट हमारी अलग हुई थी, उसका नाम बताओ जल्दी से क्या था।
जल्दी से बताओ। जो बच्चे लिख रहे हैं कि सच में बनी है तो बहुत अच्छी बात है। हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको बाकी जगह भी देखने को मिले ऐसी। जो हमारा अभी हाईवे बना वो जो बना है जम्मू से उधमपुर का रास्ता, वो तो हमने देखा है। अब जल्दी से बताओ, उधमपुर से एक अलग हुई थी। अब ये क्या है, ये आ गया आपका Geography पेपर में आपसे ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछे गए हैं, कौन सी डिस्ट्रिक्ट किससे कट के बनी है, याद रखना, ये भी पूछा गया है पेपर में बहुत बार। तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट कब बनाई गई है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आती है हमारी यहाँ पे रियासी। ठीक है, रियासी डिस्ट्रिक्ट में इतनी ज्यादा चीजें नहीं हैं, लेकिन जो चीजें हैं वो उसकी वजह से जम्मू कश्मीर जाना जाता है। तो थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़ते हैं। पहला पॉइंट यहाँ पे हम बात करेंगे जो आपके सामने इंपॉर्टेंट है, रियासी डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें, किस रिवर के किनारे पे ये रिवर बनाई गई है, अलग किससे हुई है, हम लोगों ने देख लिया, सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बनी थी एक अप्रैल 2007 को। पुराना नाम क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो ये डिस्ट्रिक्ट है ना, ये काफी अच्छी लगती है मेरे को, छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है, जितना भी क्वेश्चन बनते हैं पांच सात वो सारे एक ही, एक ही पेज में कवर हो जाते हैं। कौन सी रिवर के किनारे पे है, चिनाब रिवर के किनारे पे है। एट सेंचुरी में रियासी पार्ट था भीमगढ़ स्टेट का, जो किसने बनाई थी, भीमदेव रस्याल जी ने। अब ये जो भीमदेव रस्याल जी थे, इन्हीं के नाम के ऊपर इस जगह का नाम रखा गया था, जो कि पुराना नाम था रियासी का, याद रखना, ठीक है। अब पेपर में क्या है, ज्योग्राफिकल स्टेटस आप लोगों को पता है थोड़ा सा हिली है, लेकिन लो लाइंग हिली रीजन है। अगर आप लोग कभी गए तो आपको पता चल ही जाएगा यहाँ का। मेन क्रॉप्स कौन सी है, वीट और मेज जो है वहां की मेन क्रॉप्स हैं। कौन कौन सी जगह नजदीक है, उधमपुर, रामबन, राजौरी, जम्मू। अब यहां पे आते हैं थोड़ा सा और, a part of district also touches Shopian district और नॉर्दर्न फ्रिंजेस। लेकिन अब यहां पे हम बात करेंगे। अब देखो कुछ छोटी छोटी रिवर जो है यहाँ पे बहती हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी आती है, वो आती है आपकी अंजी। क्यों ऐसा इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्या इंपॉर्टेंट है अंजी में? आप लोगों ने सुना होगा अंजी खाद ब्रिज जो है, ये पहला क्या है, इंडिया का पहला केबल स्टेड रेल ब्रिज है, और इंडिया का पहला है, इसीलिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर के फॉर्म में, ठीक है। पेपर में ये चीज ऐसे पूछी जा सकती है, पहला है ऐसा, तो ये तो आपसे पूछा जा सकता है कि अंजी खाद ब्रिज का है, क्योंकि ये नेशनल लेवल एग्जाम्स में भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। इसके अलावा और क्या चीज इंपॉर्टेंट आती है यहाँ पे, आपको इन सबके नाम याद रखने हैं। अंस, रुद, प्लासू, बानगंगा, बानगंगा तो वैष्णो देवी में आप लोगों को पता ही होगा, पाई, अंज, अंजी, ये सब जो है ये आप लोगों को देखने को मिलती है कहां पे, ये सब आपको देखने को मिलती है रियासी डिस्ट्रिक्ट में। अब अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट जो काफी बार पूछा जा चुका है या फिर आप लोगों को पता ही होगा, जम्मू कश्मीर जिसे जाना जाता है ज्यादातर श्री माता वैष्णो देवी श्राइन आपको देखने को मिलेगा। ये एकमात्र श्राइन ऐसा है जिसकी खुद की डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स है, पहला पॉइंट। इसके अलावा आपको बहुत सारी डेस्टिनेशन यहाँ पे मिलेगी, जिसमें शिवखोड़ी, बाबा अगरजीतो जी, सियाड़ बाबा, बाबा डंसर, डेरा बाबा बांदा बहादुर जी, जियारत बाजी, इस्माइल साहब near Barak, Salal hydro power project, mark कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भीमगढ़ फोर्ट, जिसे हम लोग रियासी फोर्ट के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ पे देखो, वंदे भारत एक्सप्रेस भी चलाई गई थी कटरा से दिल्ली। अब जो चीजें पेपर में पूछी गई हैं मैं आपको बताता हूँ। शिवकोड़ी पूछा गया है पेपर में, श्री माता वैष्णो देवी सबको पता है, नहीं आएगा। इसके अलावा अगर आ गया तो सबको एक नंबर मिल जाएगा। इसके बाबा सियाड़ बाबा अलावा सियाड़ बाबा पूछा जा सकता है, सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पूछा जा सकता है, कहां पे है, पहला पॉइंट, ठीक है, कहां पे है ये पूछा जा सकता है। दूसरी चीज क्या है यहाँ पे, वंदे भारत आपको पूछा जा सकता है कि कहां से कहां तक चलाई गई है। कटरा से दिल्ली तक चलाई गई है, इस और भी चलाई गई है, लेकिन जम्मू कश्मीर का पूछा जाएगा तो ये आपसे पूछा जाएगा। बाबा डंसर पूछा जा सकता है यहाँ पे, अगर मैंने लिखा है तो बाबा डंसर, ये जितने नाम हैं ये रियासी के बारे में मैंने आपको बताया था। देखो एक ही पेज का है, लेकिन जो भी क्वेश्चन पेपर में पूछेंगे ना वो आपको बस इसी पार्ट से निकल जाएंगे। या फिर आपसे ये यहां से पूछा जा सकता है कि भीमगढ़ स्टेट कौन सी थी, या रस, भीम देव रसियाल जी के नाम पे पुराना नाम क्या था रियासी का, ये पूछा जा सकता है। रियासी एज ए डिस्ट्रिक्ट कब आई थी, ठीक है। जो बच्चे कहने कि सब मिक्स हो गया तो कोई बात नहीं, अभी हम लोगों ने कश्मीर जाना है, अभी हम आधे रास्ते तक ही पहुंचे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, कठुआ से निकले थे, सांबा से होते हुए, जम्मू से होते हुए राम रामबन, तो अभी हम पहुंचे नहीं, रामबन पे एंड करेंगे। हम लोग कहाँ पहुंच गए हैं, उधमपुर से होते हुए रियासी। अब चलेंगे हम लोग जेकेएसएसबी की फेवरेट डिस्ट्रिक्ट में। आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे कि ये क्या है, जम्मू कश्मीर जेकेएसएसबी की फेवरेट डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है, तो जेकेएसएसबी की फेवरेट डिस्ट्रिक्ट का नाम है राजौरी। पेपर एक अकेली डिस्ट्रिक्ट में पांच से सात क्वेश्चंस सिर्फ एक जगह पे आए। जो बच्चे कहने की बस कोई बात नहीं, आप सो जाओ, आप लोग छह मार्च के बाद भी इसको देख सकते हैं। आ, ये वीडियो लेक्चर यहीं पे पड़ा हुआ मिलेगा। बात करते हैं अब हम लोग राजौरी डिस्ट्रिक्ट के ऊपर। डायरेक्ट क्वेश्चन पे आएंगे, डायरेक्ट कंटेंट पे आएंगे, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है जो बहुत बार पूछा गया है, लैंड ऑफ किंग्स के नाम से कौन सी डिस्ट्रिक्ट जो है वो जानी जाती है। ज्यादा History में नहीं बताऊंगा, जिसको अगर History पढ़नी है वो पूरा लेक्चर पढ़ सकता है आराम से, सारी प्लेलिस्ट बनी है, तीस तीस मिनट का एक एक लेक्चर है। कोशिश कर रहा हूं कि मैं जल्दी से यहाँ पे कवर करवाऊं। पहले हम बात करेंगे राजौरी डिस्ट्रिक्ट के ऊपर। राजौरी को क्या कहा जाता है? राजौरी को कहा जाता है लैंड ऑफ किंग्स। पेपर में बहुत बार पूछा गया है। ये जो नाम आप लोग देख रहे हैं ना, ये बहुत बार आए हैं। राजापुरी, राजवाड़ी, ये सब चीजें आपको याद रखनी है। राजापुरी किसने मेंशन किया है? ये मेंशन किया गया है ह्वेनसांग के द्वारा, जिन्होंने विजिट किया था 632 एडी में। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। अगर हम बात करें थोड़ी सी और बात History की करें तो जो अगर हम बात करें महाभारत के टाइम पे, इस पे क्वेश्चन नहीं बना है बट आपको एक आइडिया हो जाएगा। महाभारत के टाइम से यहाँ पर चीजें जो है वो सामने आई हैं, जो वहाँ के पंचाल नरेश थे जिनकी बेटी थी द्रौपदी, और कहा जा रहा है कि द्रौपदी ने जो शादी की थी पांडवास के साथ महाभारत में, एक पूरी महाभारत ही इन्हीं की वजह से हुई थी। तो ये चीजें ऑलरेडी मेंशन है। द्रौपदी कहाँ से बिलोंग करती है? वो बिलोंग करती है राजौरी से। अब आप लोग यहाँ से समझ सकते हैं कि इंपॉर्टेंस क्या है। आ गया ह्वेनसांग आ गया, अभी बहुत जगह आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे बुद्धिस्ट पीरियड तक काफी ज्यादा यहाँ पे जो था देखने को मिला, गांधार टेरिटरी आप लोगों को देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दारा बिसंगा जो है, it is a hilly stretch from Poonch to Kashmir, ये याद रखना। पहला नाम लाहौर कोटे जो था पुंछ राजौरी डिस्ट्रिक्ट में एक पावरफुल स्टेट मानी जाती थी उस टाइम पे कि काफी ज्यादा ये है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब ये नाम आपको याद रखना है, दूसरा पेपर में ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। किसके अकॉर्डिंग सेकेंड ब्रांच जो आर्यंस की थी वो सेटल हुई थी पुंछ और राजौरी में, किसके अकॉर्डिंग ये कहा गया है? अब पेपर में ह्वेनसांग आ जाएगा या आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन होगी। आप लोग देख सकते हैं अभी तक मैंने हार्डली पाँच लाइनें पढ़ी हैं, जिसमें से एक, दो, तीन, चार, पाँच क्वेश्चन यहाँ तक अभी तक बन चुके हैं और ये पेपर में आए हैं सारे के सारे। एफी प्रेगेटर के द्वारा ये कहा जाता है कि सेकंड ब्रांच जो थी आर्यंस की वो सेटल की गई थी पुंछ और राजौरी में। राजौरी, भिम्बर और नौशेरा जो है पहले इंक्लूड किए जाते थे। अभिसार, अभिसार अब आप लोगों को पता चलेगा जो हम लोगों ने अभी ऊपर पढ़ा है, इसमें कंसीडर किए जाते थे। अलेक्जेंडर ने भी इसको इन्वेड करने की कोशिश की थी। मौर्यन पीरियड के दौरान भी यहाँ पे काफी ग्रेट ट्रेड सेंटर था। मुगल रूलर्स की अगर हम बात करें तो वो राजौरी को रखा हुआ था उन्होंने एज अ अपना हॉल्टिंग स्टेशन। अब यहाँ पे एक चीज जो है, लैंड ऑफ किंग्स क्यों कहा जाता है, देखो अभी तक आप लोगों ने अगर कितने भी मुस्लिम रूलर्स देखे होंगे वो कोई भी अपने नाम के साथ राजा नहीं लगाता था, लेकिन अकेली जगह थी राजौरी जिसके जो राजा थे उनमें से किसी ने भी राजा टाइटल को नहीं छोड़ा था, सबने राजा अपने नाम के साथ लगाया था। पहला पॉइंट। इसी वजह से जो राजा थे, जो लैंड ऑफ किंग्स कहा जाता है वो राजौरी को इस वजह से कहा जाता है क्योंकि इन सबने रिटेन किया था किसको, जो टाइटल था राजा का। ठीक है, पहला पॉइंट। अब नेक्स्ट नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पेपर में पूछा गया है। अलबरूनी ने विजिट किया था राजौरी को सुल्तान मसूद के साथ, जो कि सुल्तान महमूद के बेटे थे। इसके अलावा अगर हम बात करें, इन्होंने लिखा भी है राजौरी का नाम क्या था, राजवाड़ी। अब अगर पेपर में क्वेश्चन पूछा गया अलबरूनी के अकॉर्डिंग राजौरी का नाम क्या था, तो राजौरी का नाम था राजा वाड़ी। ठीक है, पहला पॉइंट। श्रीवर ने लिखा है राजतरंगिणी, जो उन्होंने अपना उसमें लिखा है उसके अकॉर्डिंग इन्होंने लिखा है इसका नाम था राजापुरी।
जो इंपॉर्टेंट है, जो पेपर में बहुत बार पूछी गई है, हम उस पर आते हैं। हम यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे क्या है, राजौरी के रूलर्स के ऊपर क्वेश्चन में बना है पेपर में बहुत बार। किस किस तरीके से आया है? पहला मिर्जा जफरुल्ला खान की अगर हम बात करें, उन्होंने जो राइटर थे तारीख राजगान ए राजौर, उन्होंने क्या लिखा है? राजवार को कहा जाता था, उसके बाद नाम चेंज हुआ राजौर में और फिर नाम चेंज हुआ राजौरी में। ये किसके द्वारा कहा गया है? मिर्जा जफरुल्ला खान के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं, जो पेपर में क्वेश्चंस बनते हैं सीधा उसी पे। पहला हिंदू रूलर या पहला रूलर किसे माना जाता है? ये पेपर में क्वेश्चंस बहुत बार बने हैं। किसे माना जाता है? तो इनका नाम है राजा पृथ्वी पॉल। नोट डाउन कर लो, ये क्वेश्चन पेपर में जरूर आएगा। इस तरीके से क्वेश्चन हर शिफ्ट में आए हैं। लास्ट रूलर कौन थे? इस समय अमना पॉल थे। और पॉल रूलर्स के बारे में अगर आपको पूरी डिटेल चाहिए, वो मैंने राजौरी की प्लेलिस्ट में जो एक स्पेसिफिक लेक्चर है जिसमें डेढ़ लाख से ज्यादा लोग देख चुके हैं, उसमें सारी लिखी हैं। बट आपको याद रखना है पहला कौन सा था और लास्ट कौन सा था। अगर हम बात करें as per Rajatarangini of Kalhana, Hindu rulers की अगर हम बात करें, जो पॉल रूल चला था उसके तरह, तारीख राजगान ने रजौरी के अकॉर्डिंग अगर हम जाए, नूरुद्दीन माइग्रेट हुए थे पंजाब से रजौरी में, जिन्होंने यहाँ पे अगर हम जाए नए रूलर बने थे, राजा ऑफ रजौरी बने थे, and he led the foundation of Joral Muslims Muslim rule. ठीक है, पहला। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन भी बहुत बार पेपर में पूछा गया है, जो नाम याद रखने हैं। पहला पूछा गया है, पहला हिंदू रूलर कौन था? पृथ्वी पॉल। लास्ट कौन सा था? राजा रहीमुल्ला खान। बहुत सारे लोगों के नाम है, यहाँ पे कम है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। अब यहाँ की अगर हम बात करें, काफी सारी चीजें बनाई गई। अब पेपर में एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, बहुत बार पूछा गया है, किसके नाम पे? मियां मिलान हित्तू के नाम पे, या जिसे हम मियां हित्तू कहते हैं, अलग अलग नाम से इन्हें बोला जाता है। मियां हित्तू की अगर हम बात करें 1846 से 1856 तक, अब ये जो करेक्शन है यहाँ पे साथ साथ करते रहना, किसने अपॉइंट किया था? राजा गुलाब सिंह ने इन्हें अपॉइंट किया था। ठीक है, तो इन्होंने जो पेपर में बहुत बार पूछा गया है, महाराजा गुलाब सिंह की अगर हम बात करें, उनके अकॉर्डिंग क्या नाम चेंज किया गया था रजौरी का? तो वो था रामपुर। ठीक है, रामपुर का नाम था पहले, जो बाद में चेंज किया गया था। ये बहुत बार पेपर में पूछा गया है, आप लोगों को याद रखना है, पेपर में ये चीजें बहुत बार पूछी गई हैं, ऐवे ही नहीं यहाँ पे पेपर में इतनी सारी चीजें रजौरी से बनती आ रही हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, मियां हित्तू की अगर हम बात करें 1846 से 1856 तक ये सब इन्होंने संभाल के रखा, काफी सारे टेम्पल बनाए थाना नाला के पास, और इन्होंने ही क्या बनाया, राजौरी फोर्ट, जिसे हम क्या कहते हैं, धानीदार फोर्ट। पेपर में क्वेश्चन आया था एक में, मियां हित्तू कब से कब थे, धानीदार फोर्ट, रामपुर। सिर्फ एक चार लाइनों से जूनियर असिस्टेंट की शिफ्ट में आपको मैं पेपर भी भेज दूंगा, पांच से सात क्वेश्चन सिर्फ राजौरी से आए हैं, सबका आंसर राजौरी था।
ठीक है, और 1904 में तहसील को सेपरेट किया गया था भिम्बर से, सेपरेट तहसील बनाई गई थी भिम्बर से अलग करके, और रियासी डिस्ट्रिक्ट के साथ इसे एफिलिएट किया गया था। लेकिन इसके बाद टाइम के साथ चीजें जो बढ़ती गई, आ, 1968 में राजौरी आया as a new district. First Jan, अभी तक ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया, तो याद रखना पेपर में क्वेश्चन राजौरी से इतने बनने तो ये पूछा जा सकता है। 13 अप्रैल को राजौरी डे के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, 13 अप्रैल को हर साल राजौरी डे के रूप में मनाया जाता है। अब थोड़ी सी Tourist डेस्टिनेशन पे आते हैं। दानीदार फोर्ट की अगर हम बात करें, आप लोगों को भी मैंने बता दिया, दुधाधारी टेंपल काफी सारे आपको देखने को मिलेंगे। शाहदरा शरीफ जियारत जो है बाबा गुलाम शाह बादशाह की, आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटी भी एक दिखेगी इनके नाम पे, और कोतरानिका बुधल ये आपको दिखेगा। अगर हम करंट इवेंट की बात करें तो यहाँ पे ये जो तीन नाम हैं ये अभी तक पेपर में नहीं पूछे गए हैं, लेकिन ये जम्मू कश्मीर के करंट इवेंट्स में थे। तो पंचायत जमोला जो है बेसिकली इसे अवार्ड मिला है चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत का 2020 में। इसके अलावा पंचायत धांगरी जो है इसे भी अवार्ड मिला है नाना साहब नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार। पंचायत ऑफ जलूरा जो है इन्हें भी अवार्ड मिला है। ये बेसिकली ये बारामूला की है, बट ये दो जो दो हैं ये कहाँ की हैं, ये राजौरी की है। ठीक है, पहला पार्ट यहाँ पे तो यहाँ तक कवर है राजौरी भी मैंने आपको बता दिया। ऐसे ही नहीं पेपर में इतने सारे क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत सारे कंटेंट यहाँ पे आपको पेपर में देखने को मिला है। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब अभी तक हमें टाइम हो चुका है एक घंटा, हम लोगों ने कवर की है डिस्ट्रिक्ट कठुआ, सांबा, जम्मू, उधमपुर, रियासी, राजौरी। अगर आप लोग चाहते हैं तो हम इसको दो दिन में भी कर सकते हैं। मैं अभी तक तैयार हूँ, दस ही बजे है, ग्यारह बारह बजे तक हम लोग इसको पूरा खत्म कर देंगे। जो अगर ज्यादा कंफ्यूजिंग है तो कोई बात नहीं, आप इसको आराम से पूरा लेक्चर पढ़ सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं अब हम लोग। आ, जिन लोगों को अभी यहाँ पे कुछ बच्चे लिख रहे हैं थंबनेल कंफ्यूजिंग है तो कोई बात नहीं, आप मत देखो, आप लेक्चर पे फोकस करो। नेक्स्ट पे चलते हैं पुंछ डिस्ट्रिक्ट पे। पुंछ डिस्ट्रिक्ट हमारी अब तक की मोस्ट व्यूड लेक्चर्स है, ढाई लाख से ज्यादा लोग इस लेक्चर को देख चुके हैं। इंपॉर्टेंस क्या क्या है इसकी, हम उस पर बात करते हैं। ठीक है, दस लेक्चर, दस डिस्ट्रिक्ट का टारगेट लेके चलते हैं, दस डिस्ट्रिक्ट के बाद डिस्कस करेंगे कि आगे कंटिन्यू करना है या नहीं। ठीक है, आ जाओ। सबसे पहले अगर हम बात करें पुंछ डिस्ट्रिक्ट की, तो अलेक्जेंडर ने भी इसको इन्वेड करने की कोशिश की थी झेलम बेल्ट, बेल्ट के पास, जहां पे पोरस के साथ उसकी जंग हुई थी। और ये कोई मजाक नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। और उस जगह को, उस जगह को क्या कहा जाता था, द्रावबिसार। पहला पॉइंट 326 बीसी में, पेपर में क्वेश्चन नहीं आया बट आ सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं सिक्स सेंचुरी की अगर हम बात करें, फेमस ट्रेवलर आप लोगों के भी ह्यूनसैंग आए थे। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है सेम वर्डिंग के साथ कि किसने कहा है कि पुंछ फेमस था ग्राफिक्स, फाइन टी और गुड हॉर्सेस के लिए।
तो किसने कहा था यहाँ पे आ, कि पुंछ फ़ेमस है ग्राफिक्स फाइन टी और गुड हॉर्सेस के लिए तो ये कहा गया था ह्यूनसैंग के द्वारा। 1850 एडी में क्या हुआ था? पुंछ सेवन बन गया था स्टेट बन गया था। किसने किया था यहाँ पर रूल? ये किया गया था राजा नार के द्वारा, जो कि खुद क्या थे? एक हॉर्स मैं कश्मीरी एक्सेंट में क्यों चला गया? जो खुद एक हॉर्स ट्रेडर थे। सॉरी यहाँ पे मैं किसी को कुछ कह नहीं रहा। नो यहाँ पे कोई वो नहीं। तो ठीक है, पहला राजा नार सिंह की अगर हम बात करें तो ये खुद एक हॉर्स ट्रेडर थे। हॉर्स हॉर्सेस जो है कश्मीर पुंछ के काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस हैं। आ, तो बात करते हैं नेक्स्ट पे राज तरंग तरंगनी की अगर हम बात करें तो जो वहाँ के राजा त्रिलोचन पॉल थे पुंछ के उन्होंने एक टफ फाइट दी थी महमूद गजनवी को जिन्होंने इन्वेड करने की कोशिश की थी 1020 एडी में टेन वन ज़ीरो टू ज़ीरो। अब सारे कश्मीर के बच्चे यहाँ पे हंस रहे हैं कोई बात नहीं हो जाता है हॉर्स हॉर्स चलते हैं सब चीज़ें चलती है पढ़ो। राज तरंगनी की अगर हम बात करें तो उसके अकॉर्डिंग किसने टफ फाइट दी थी? तो त्रिलोचन पॉल ने एक टफ फाइट दी थी यहाँ पे महमूद गजनवी को, कब दी थी? 1020 में। इसके बाद 1596 में आए मुगल किंग यानी कि जहांगीर। इन्होंने क्या किया? इन्होंने सिराजुद्दीन दीन को बनाया रूलर ऑफ़ पुंछ। पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है कि किसने बनाया है? पहला तो ये पूछा गया था, और साथ ही साथ ये भी पूछा गया है कि 1596 में अगर हम बात करें जहांगीर ने बनाया था या किसने बनाया था ये याद रखना। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को थोड़ी सी चीजें और याद रखनी है। महाराजा रंजीत सिंह ने जब इसको कैप्चर किया था और इसको कहाँ पे ले गए थे, पुंछ को किसमें ले गए थे? पुंछ को ले गए थे खालसा दरबार में, जो कि लाहौर का था बेसिकली। अब लाहौर अगर मैं आपको यहाँ पे ले जाऊं, ये है इंडिया का मैप, यहाँ पे आप लोग मान के चल सकते हैं इस तरीके से कि ऑलरेडी जो लाहौर में खालसा दरबार चल रहा था, जिसमें पंजाब भी आ जाता था, बहुत सारी जगह आ जाती थी, उसमें ये इंक्लूड कर गया था इसको महाराजा रंजीत सिंह के द्वारा 1819 में। अब हुआ क्या बेसिकली, उसके बाद क्या हुआ, 1850 में आए राजा मोती सिंह, जिन जो किसके बेटा थे, जो बेटे थे राजा ध्यान सिंह के। अब ये पेपर में क्वेश्चन बन सकता है इस तरीके से, जो राजा ध्यान सिंह थे वो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे खालसा दरबार के, लेकिन राजा मोती सिंह ने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि मैं इसको एक अलग प्रिंसिपैलिटी बनाऊंगा, एक अलग स्टेट बनाऊंगा पुंछ स्टेट के नाम से, और वहां से डोगरा राज की शुरुआत हुई पुंछ में। किसके द्वारा की गई, याद रखना राजा मोती सिंह के द्वारा 1850 में। ठीक है, पहला पॉइंट देखो, पेपर अभी आप लोगों को लग रहा है पेपर में आपको सब चीजें रिकॉल होंगी, सब चीजें स्ट्राइक करेंगी, आप लोगों को कोई कंफ्यूजन पेपर में नहीं होगी। अगर आप लोगों को होगी तो आपको यही सब चीजें दिमाग में आएगी। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग यहाँ पे डोगरा डायनेस्टी की अगर हम बात करें, इन्होंने पुंछ रूल, पुंछ पे राज किया 1850 से उन्नीस तक। उन्नीस में जब देश का पार्टीशन हुआ तो आधी से ज्यादा जो तहसील थी वो चली गई कहाँ पे, पाकिस्तान में, जिसमें से आपको इन सबके नाम याद नहीं रखने। मेंढर है, बहुत सारी जगह है, सबके नाम याद नहीं रखने। लेकिन 1940 में क्या हुआ था, जब राजा जगत देव सिंह जी की मृत्यु हुई थी, उसके बाद सरदार अब कयूम खान जो थे वो एडमिनिस्ट्रेटर बन गए थे पुंछ के under the order of Kashmir government. अब इनका नाम आपको याद रखना है, 1940 में ये हुआ था, आपको ये भी पता होना, क्योंकि ये जो चीजें हैं ना ये अभी तक पेपर में नहीं पूछी गई। पहला पॉइंट ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, the era from 1815 to 18 1947, इसको कंसीडर किया जाता है golden era of Poonch history का। यहाँ पे अब थोड़ी सी चीजें और मैं बताता हूं। अगर हम बात करें प्रिंसिपैलिटी ऑफ पुंछ जो है, उन्हें स्टेटस मिला था स्टेट का 1901 में ब्रिटिश राज के दौरान, during the reign of Raja Baldev Singh, Raja Moti Singh, Baldev Singh, Sukhdev Singh, Jagat Dev Singh, Raja Shivratan Dev Singh, इन सबने क्या किया, इन्होंने सबने क्या देखा, राउंड डेवलपमेंट देखी पुंछ स्टेट की। इन सबके नाम याद नहीं रखने, बस मोती सिंह जी का नाम याद रख लेना, पेपर में यही पूछा जाएगा। इसके अलावा हिस्टोरिक पुंछ फोर्ट जो है, या फिर जिसे हम पुंछ किला कहा जाता है, इसे रीबिल्ड किसने किया था और इसे रीडिजाइन किसने किया था, इसे रीडिजाइन किया गया था राजा मोती सिंह के द्वारा। बिल्ड किसने किया था, ये किया गया था राजा रुस्तम खान के द्वारा। अब ये दोनों चीजें पेपर में अगर पूछा जाएगा रीबिल्ड किसने किया है, आ, पहला अगर पूछा जाएगा पेपर में आपसे कि रीबिल्ड किसने किया है, तो रीबिल्ड किया गया था राजा मोती सिंह के द्वारा। एक सेकेंड, अब यहाँ पे आएगा थोड़ा सा पॉज, क्योंकि हमारा सिस्टम भी कह रहा है कि दो मिनट की ब्रेक ले लो। आ, तो यहाँ पे मैं आप लोगों से तब तक डिस्कस करता हूँ जब तक ये वापस से रीस्टार्ट होता है। पीडीएफ ऑलरेडी हमारे ग्रुप में पड़ी हुई है, आपको वापस से मैं दे दूंगा, आप लोग कर लेना। मोती सिंह का नाम याद रखना, अभी तक पेपर में क्वेश्चन नहीं बने बट बन सकते हैं। जो रीजनिंग के क्वेश्चंस कहने हैं वो सब यहाँ पे आ जाएगा, आप लोग यहाँ पे कंफ्यूजन करने की जरूरत नहीं है। तब तक आप मेरे को बताओ, जब तक ये स्क्रीन वापस से रीस्टार्ट होती है, कि राजौरी के बारे, पुंछ के बारे में एक दो जो Tourist डेस्टिनेशन है उनके नाम बताओ जल्दी से, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से नाम बताओ, जल्दी से पहले नाम बताओ। अभी ये थोड़ी देर का टाइम लेगा रीस्टार्ट होने में, कोई बात नहीं, जल्दी से बताओ। नूरे छम, ठीक है। इसके अलावा क्या लिख रहे हैं बच्चे?
बच्चा लिख रहे हैं कि बगलियार कहाँ पे है? बगलियार डैम आप लोगों के साथ डिस्कस तो किया था कल, जब Geography की क्लास में हम लोग सारे कर रहे थे। आ जाओ यार जल्दी, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आ जाओ सीधा। कितनी क्लास हो चुकी है अभी तक हमारी? एक घंटे की हो चुकी है। आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे थे हम लोग, आ जाओ, ठीक है, वापिस आ जाओ। पुंछ फोर्ट किसने बनाया था? रीबिल्ड किया था राजा मोती सिंह ने, और बिल्ड, रीबिल्ड किया था मोती सिंह ने। राजा रुस्तम खान ने क्या किया था? इसको बनाया था। इसके अलावा मुबारक मंडी टाउन की तरह मिलता जुलता एक सेम बिल्डिंग भी आपको वहां पे देखने को मिलेगी। फाउंटेन गार्डन है पुंछ में, जिसे शालीमार गार्डन ऑफ कश्मीर के पैटर्न पे बनाया गया है, ठीक है। अगर एग्जामिनर पूछेगा सेम। अब एक और आता है निशात पार्क, जो बांदीपुरा में है, वो अलग है। निशात गार्डन आपका कहाँ पे? श्रीनगर में है, वो अलग है। बागी खाना, बागी ड्योडी जिसे हम कहते हैं, गेटवे ऑफ सिटी भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछे गए, बट पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा Tourist डेस्टिनेशन है, एक बार इसको यहाँ पे आप लोग देख लेना। ये सब चीजें हम लोगों ने डिस्कस की हैं, पहले भी आप लोगों को बताया हुआ है, तो ये आप लोग कर लेना, ये आपसे पूछा जा सकता है। नंदीशूल इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो अभी तक नहीं पूछा गया। मुगल रोड पीर की गली से होते हुए रास्ता जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, तो जम्मू डिवीजन में अगर अभी तक हम बात करें तो हम लोग सांबा, जम्मू, कठुआ, उधमपुर, रियासी, राजौरी, पुंछ कवर कर चुके हैं। टोटल डिस्ट्रिक्ट्स हो चुके हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब छोटी डिस्ट्रिक्ट्स को हम पहले कोशिश करेंगे करने की। अनंतनाग से हम होते हुए गुजरेंगे। अब थोड़ा सा स्पीड पकड़ेंगे, जो चीजें इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसी पे डिस्कशन होगी जो पेपर में आ सकती हैं, ठीक है। ये सारी जो चीजें हैं आप पीडीएफ में रीड करते रहना। नेक्स्ट पे आते हैं अनंतनाग की अगर हम बात करें, सबसे ज्यादा number of largest number of stream इसमें कहा जाता है, यानी कि अनंतनाग का नाम पड़ा है countless springs. Countless means Anant, springs means Nag, जो इसीलिए अनंतनाग इसे कहा जाता है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में, जो अभी तक चीजें आती हैं, बात करते हैं sir A Stein, most important point है, याद रखना। सर ए स्टाइन ने कहा था great spring Anantnag, also corroborated by almost all local historian including Kalhana. Anantnag got its name. Uh, तो ये चीजें मैंने अभी आपको बताई। लैंड ऑफ काउंटलेस स्प्रिंग जो है ये कहा जाता है। सर ए स्टाइन का नाम याद रखना, पेपर में अगर पूछा जाएगा या तो अनंतनाग के बारे में या सर ए स्टाइन के बारे में, ऑप्शन में दिखेगा, आंसर मार्क कर देना, कुछ भी लिखा हुआ हो, क्योंकि यहाँ से सिर्फ यही है, यहाँ पे आपको ह्यूनसैंग बाई नहीं दिखेंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, अनंतनाग का नाम ऑलरेडी मेंशन है नीलमत पुराण में भी, लेकिन अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है वो आता है ये, इस्लामाबाद के नाम से भी इसे जाना जाता है। पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था कि एज सच इसकी कोई History नहीं है, बट पेपर में यह पूछा गया था कि कौन से ऐसे गवर्नर थे जिसे अपॉइंट किया गया था ड्यूरिंग मुगल रूल इन 1663 एडी। तो इस्लाम खान को अपॉइंट किया गया था, ये पेपर में आया था, ठीक है।
पहला क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे बता दूं, पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया था तो आपको ये याद रखना है, मुगल रूल के दौरान 1663 एडी में रखा गया था इस्लाम खान के द्वारा। जो गुलाब सिंह का टाइम आया था तो इन्होंने वापस से नाम बदल के अनंतनाग कर दिया था इस्लामाबाद से। अब बात करें हम यहाँ पे कश्मीर की, कश्मीर की तो मुस्लिम रूल शुरू होने से पहले जो कश्मीर था वो तीन डिवाइड हिस्सों में या रीजन्स में डिवाइडेड था। ये भी पूछा गया है कितने रीजन्स में कश्मीर, जो कश्मीर है वो डिवाइडेड था पहले, तो, तो टोटल जो थे वो तीन थे। पहला नाम था मराज, जिसे साउथ में कहा जाता था, यमराज जो कहा जाता था सेंटर में, और कमराज जिसको कहा जाता था नॉर्थ में। ओल्ड क्रॉनिकल्स की अगर हम बात करें तो कहा जाता था कि रिफ्ट थी मरहान और कमरान के बीच में over the crown of their father. ये पहले कहा जाता था मुस्लिम रूल से पहले। और इसमें हुआ क्या था, जो पार्ट था इस वैली का, यानी कि पीर पंजाल से श्रीनगर तक, उसे मरहान को दे दिया था और जिसका नाम मरहाज रख दिया गया था। और जो बाकी का था उसे क्या किया गया, अब जो मुस्लिम रूल से पहले अनंतनाग था वो किस नाम से जाना जाता था, वो जाना जाता था मराज नाम से, ठीक है। While Srinagar is no longer known as Yamraj, अब ये यमराज था, और इसके साथ जो नॉर्थ और साउथ कश्मीर है उन्हें आज भी कुछ लोग कामराज और मराज के नाम से जानते हैं। अब वैली ऑफ कश्मीर की अगर हम बात करें तो लॉरेंस जो हैं उन्होंने ये कहा था कि यहाँ पे अप्रोक्सीमेट आपको 34 सब डिवीजन जो है देखने को मिल जाएगी। अब ये जो नाम है ना जिसको मैं सर्कल कर रहा हूँ, इनको थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर पेपर में पूछा जाएगा डायरेक्ट आंसर कर देना, आपको सिर्फ एक नंबर से फायदा मिल जाएगा। इसके अलावा Tourist डेस्टिनेशंस की बात करें तो बहुत सारी Tourist डेस्टिनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिसमें सबसे पहला आ जाता है आपका पहलगाम, जिसे विलेज ऑफ शेफर्ड्स भी कहा जाता है, और यहीं से आपकी अमरनाथ यात्रा भी शुरू होती है। अब शेफर्ड्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो शीप जो है इनके लिए कि किस तरीके से काम करना है कैसे नहीं, जम्मू कश्मीर न्यूजीलैंड के साथ मिलके एक एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है। आ, इसके अलावा बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अचबल आपको देखने को मिलेगा, बागे बेगम आपको देखने को मिलेगा, जिसे डेवलप किया गया था नूर जहान, नूर जहान के द्वारा। कोकेर नाग, वेरी नाग, जितने भी आपको ये नाग दिख रहे हैं ना ज्यादातर, इसको आप लोग गेस कर सकते हैं, ये आपको अनंतनाग में देखने को मिलेंगे। फर्स्ट टूरिस्ट स्पॉट है कश्मीर वैली का, जिसको अगर हम लोग बात करें जम्मू से अगर हम कश्मीर में आते हैं तो वहां पे आपको, तभी मैंने जम्मू डिवीजन के बाद पहला आपका यही लाया, डक्सम आपको देखने को मिलेगा। यहां तक हम लोगों ने बात कर ली। अब हम बात करेंगे एक और बड़ी डिस्ट्रिक्ट के ऊपर जिसका नाम है, क्या नाम है, अभी हम अनंतनाग हो गए हैं, अब हम चलेंगे श्रीनगर की तरफ। श्रीनगर की अब हम बात करेंगे। यहाँ पे इस्लाम खान पे क्वेश्चन पूछा गया है, मतन भी है तो मतन याद रखना। अब बात करेंगे श्रीनगर के ऊपर। श्रीनगर पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, डायरेक्ट उसी पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो सबसे इजी क्वेश्चन, श्रीनगर को हमारी समर कैपिटल भी कहा जाता है और साथ ही साथ विंटर कैपिटल जम्मू है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। काफी सारे गार्डन्स हैं, लेक्स हैं, हाउस बोट्स हैं, हैंडीक्राफ्ट्स हैं, जिसकी वजह से काफी फेमस है।
City is famous for nine bridges. No bridges जो है यहाँ पे दो पोर्ट्स को कनेक्ट करता है सिटी के, इसीलिए ये सिटी काफी फेमस है। सिटी ऑफ नाइन ब्रिजेस भी पूछा जा सकता है। सिटी ऑफ नाइन ब्रिजेस कौन सी है? तो वो है श्रीनगर। होकेसर वेटलैंड भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। रामसर साइट्स की अगर हम बात करें टोटल कितनी है, 47 पहले थी, अब और ऐड हो चुकी है यहाँ पे। तो पहले कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ आज की डेट में कितनी है। ये पहले जब हमने लेक्चर बनाया था तब 47 थी, लेकिन और ऐड हो गई है। कौन सी टोटल ऐड हुई है? दो और ऐड हुई है, टोटल हो गया 49। कौन सी हुई है कौन सी नहीं उस पर हम बाद में आएंगे। नेक्स्ट पे आते हैं रामसर साइट्स की अगर हम बात करें, ये सो मोरीरी आपको देखने को मिलेगी लद्दाख में, लेकिन होकेसर वुलर और सुरिनसर मानसर आपको देखने को मिलती है जम्मू में। नेक्स्ट पे आते हैं, ये क्वेश्चन आपको पेपर में पूछा जा सकता है। Thousand of migratory bird come from Siberia. अब काफी सारी बर्ड जो है साइबेरिया से यहाँ पे आती हैं हर साल। तो ये पहला क्वेश्चन तो ये बन सकता है कि श्रीनगर में आती हैं, आपसे पूछा जा सकता है किस डिस्ट्रिक्ट में आती है। दूसरा ये पूछा जा सकता है कि किस कंट्री से आती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेसेस की अगर मैं बात करूं, इंपॉर्टेंट प्लेसेस आपको Chashma Shahi, Badamwari, Harwan, tulip garden, Dal lake, eco sensitive zone भी है ये, Hari Parbat fort, Nishat Shalimar garden, Dachigam national park, botanical garden, Pari Mahal और निगीन लेक, ये सब आपको श्रीनगर में देखने को मिलती हैं। इसके अलावा जो दो यूनेस्को हेरिटेज साइट्स, ये उस समय मैंने आपको बताया था, याद रखना, ये भी पूछा जा सकता है और धोलावीरा पेपर में पूछा जा चुका है। रामप्पा टेम्पल पूछा जा सकता है। टोटल यूनेस्को हेरिटेज साइट अभी भी 40 है, लेकिन रामसर साइट्स अभी 49 है। ठीक है, अभी तक कोई भी ऐसी यूनेस्को की हेरिटेज साइट जम्मू कश्मीर में नहीं है। इस पर डिस्कशन हम लोगों ने उस लेक्चर में प्रॉपर की थी, वो देख लेना। जेएसडब्ल्यू जो है जिंदल एजुकेशन मेडिकल ट्रस्ट, इन्होंने कहा है कि ये टारगेट रखा है कि ये मुगल गार्डन्स को क्या करेंगे, ऐड कर जाएंगे यूनेस्को में, इसलिए इसको रेनोवेट कर रहे हैं। श्रीनगर को किया गया था थर्ड, इस पर काफी कंफ्यूजन हुई थी बच्चों को, मौर्यन एम्पायर के द्वारा, अशोका के द्वारा इन्होंने किया है, ये उसमें एरर है, ठीक कर लेना इसको भी। ये भी पूछा जा सकता है, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था बुद्धिज्म को वैली में। अब यहाँ पे एक और चीज है, बुद्धिस्ट काउंसिल भी यहाँ पे हुई है, किसके दौरान, किसके उसमें हुई थी, ये आप लोग बता देना कमेंट बॉक्स में। कुषाण को लिए बिलीव किया जाता है कि इन्होंने कंट्रोल किया था इस रीजन को फर्स्ट सेंचुरी के दौरान। और इसके अलावा अगर हम बात करें क्यों किया था, क्योंकि इनका एक काफी ज्यादा स्ट्रांग होल्ड था पाकिस्तान और अफगानिस्तान में, इसीलिए इन्होंने किया था। बुद्धिज्म को अशोका लेके आए थे, ये भी याद रखना। नेक्स्ट, किंग विक्रमादित्य जो थे उज्जैन के, उन्होंने भी इस जगह को रूल किया है। हंस ने भी इनको किया है सिक्स सेंचुरी में। आफ्टर फोर्टीन सेंचुरी ये किसके अंडर आ गया था, ये मुगल के अंडर आ गया था। और इसके बाद अब ये जो क्वेश्चन है, ये जो अलग से मार्क किया गया है, ये भी पेपर में पूछा गया है।
Srinagar was made capital during the rule of Yusuf Shah Chak, जिसको अकबर ने मारा था। पहला पॉइंट। 1707 में मुगल डोमिनेंट जो है वो इस जगह में खत्म होने पे आई। पेपर में क्वेश्चन एज इट इज पूछा गया है कि मुगल डोमिनेंट कब खत्म हुई आ, कश्मीर में या श्रीनगर में, किसकी मौत के बाद हुई? औरंगजेब की मौत के बाद हुई। इनके बाद शुरू हुआ दुरानी एम्पायर जो पावर में आया था। तो यहाँ पे याद रखना पहला पॉइंट, 1707 में कश्मीर डोमिनेंट के मुगल डोमिनेंट जब खत्म हुआ, किसके मरने के बाद खत्म हुआ ये भी पता होना चाहिए, और उनके बाद कौन सा एम्पायर आया। राजा सुखजीवन मल्ल अगर हम बात करें, ये दुरानी एम्पायर जो था आर्मी, उसमें सोल्जर थे, बाद में गवर्नर बनाए गए, उसके बाद किंग बने। कब से कब तक? 1754 से 1762 तक ये बनाए गए। 1814 में सिख रूल एस्टेब्लिश किया गया, किसके द्वारा? महाराजा रंजीत सिंह। अब मैंने आपको बताया लाहौर से लेके जो खालसा दरबार था वो काफी बड़ा था, चीजें मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता उस समय पे, बट फिर भी महाराजा रंजीत सिंह ने वहां से यहां तक किया। और 1846 में क्या शुरू हुआ? डोगरा रूल टिल 1947। और उसके बाद क्या किया गया? प्रिंसली स्टेट इसको माना गया था ब्रिटिश इंडिया के अंडर 1947 तक भी, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को पता है किस तरीके से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ, तो ये सब चीजें हुई। अब बात करेंगे थोड़े से करंट इवेंट्स के ऊपर जो कि पेपर में पूछे जा सकते हैं। कश्मीरी सैफरॉन को जीआई टैग मिला है, विलो बैट की जो है डिमांड की गई है, लेकिन अभी तक इसे मिला नहीं है, ठीक है। जेएसडब्ल्यू फाउंडेशन बना रहा है, रिस्टोर कर रहा है मुगल गार्डन्स को, ताकि ये कहां तक पहुंच जाए, यहाँ पहुंच जाए यूनेस्को हेरिटेज साइट में। यूनेस्को हेरिटेज साइट में पहुंचाने के लिए बात की है। नेक्स्ट पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी हाल ही में हुआ है, श्रीनगर को ऐड किया गया है यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क 2021 में, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुंबई ऑलरेडी एडेड है। अब यहां पे ये पूछा जा सकता है कि किस फील्ड में किया गया है, craft and folk art category में इसको ऐड किया गया है। आज दस ही डिस्ट्रिक्ट करेंगे, कोई बात नहीं, दस तक पहुंचे पहले। इसके अलावा मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई ऑलरेडी एडेड है, वाराणसी भी इसमें एडेड है। स्किम्स जो है उसको पहला अपने आप का एक इन्फेक्शियस डिजीज ब्लॉक जो है फैसिलिटी मिली है। अमर सिंह कॉलेज जो था उसे ऐड किया गया है, एक स्पेसिफिक अवार्ड मिला है, Asia specific award for culture heritage conservation के लिए। चिनाब ब्रिज की अगर हम बात करें तो वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज भी बनाया जा रहा है कोंकण रेलवे के द्वारा, जो कि कटरा, एग्जैक्ट जगह क्या है, बकाल को जोड़ेगा श्रीनगर कौरी के साथ। किसका प्रोजेक्ट है? यूएसबीआरएल का प्रोजेक्ट है। और एसबीआई ने भी हाल ही में क्या बनाया है, पहला फ्लोटिंग एटीएम कहां पे? डल लेक में, ठीक है। ये तो आ गया हमारा पहला पॉइंट। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आज की दो और डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तीन डिस्ट्रिक्ट और कर लेते हैं तो इसको फिर कल करेंगे बाकी। कठुआ, सांबा, जम्मू, उधमपुर, रियासी, राजौरी, पुंछ, श्रीनगर हम लोग कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे गांदरबल के ऊपर। गांदरबल क्यों मैं यहाँ पे लेके आया हूं, पहले आप लोग इस चीज को देख लो। गांदरबल किस डिस्ट्रिक्ट से कट के बना है, ये क्वेश्चन में पेपर में पूछा गया है। जल्दी से आंसर बताओ बिना इसको पूरा वीडियो को देखे, जल्दी से इसका आंसर बताओ।
डल लेक, डल लेक कह रहा हूँ, गांदरबल जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट से कट, कट के बना है? अब बच्चे आ गए, अब हमारी डिस्ट्रिक्ट आई है, चलो बहुत अच्छी बात है आपकी डिस्ट्रिक्ट है। तो अगर आप लोग के चैनल पे पहली बार है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप इस वीडियो लेक्चर को लाइक भी कर सकते हैं। इसमें कुछ नहीं जाएगा, आप लोगों के पेपर में मार्क्स ही आएंगे। तो पहले बताओ गांदरबल किससे हटके बना है, किससे कटा था? तो ये अलग हुआ है श्रीनगर से। पेपर में अभी रिसेंटली जूनियर असिस्टेंट में क्वेश्चन बना है पेपर में। इसके अलावा गांदरबल का पुराना नाम क्या था, ये भी क्वेश्चन अभी जूनियर असिस्टेंट में जो जनवरी में पेपर हुआ उसमें पूछा गया है। ठीक है, गांदरबल का पहला नाम था गांदरबवन। टाइम के साथ साथ ये गांदरबल बना। और आ, कब बनी थी अलग डिस्ट्रिक्ट? एक अप्रैल 2007 में। गेटवे ऑफ सेंट्रल एशिया भी कहा जाता है। अब देखो मैप के ऊपर चलोगे तो थोड़ी सी चीजें और क्लियर होंगी। देखो काफी सारी जो जगह है ना यहाँ पे, इन सबको कुछ ना कुछ कहा जाता है सेंट्रल एशिया के लिए। इनफैक्ट लेह और कारगिल को भी कहा जाता है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जो क्वेश्चन बन सकता है वो मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे पहले इस जगह को क्या कहा जाता था? पहले one of the important station था सिल्क रूट जो था उसका इस्लामिक इन्फ्लुएंस यहाँ पे आया था सिंध वैली के थ्रू। हजरत शाह शाही हमदानी जो थे या रिमचिन शाह जो थे ये यहाँ पे आए थे, आ, कश्मीर को एंटर किया था, कहा जाता है कि गांदरबल के थ्रू ही, और उस समय जो सिंध वैली कहा जाता था। रिवर सिंध यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यहाँ पे अप्रोक्सीमेट जो 100 किलोमीटर है एरिया इस डिस्ट्रिक्ट का, वो एक बेसिन है। ये एग्जैक्ट डेटा आपको याद नहीं रखना, कौन कौन सी जगह कहाँ से आती है वो आप लोगों को नहीं रखना। और गांदरबल को सिंध वैली के नाम से भी बहुत सारे लोग जानते हैं आज की डेट में। नाला सिंध जो है ये मेजर ट्रिब्यूटरी है किसकी? झेलम रिवर की। अब देखो ये क्वेश्चन जरूरी नहीं है आपको पेपर में History के तरीके से पूछा जाए, आपको Geography के रूप में भी पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जे एंड के की Geography के रूप में भी, तो ये याद रखना। अब तीन हाइड्रोलिक पावर प्रोजेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जिसमें एक आता है आपका lower hydro electric project, upper Sindh hydraulic project और अपर सिंध हाइड्रोलिक प्रोजेक्ट जो दूसरी जगह है सुंबल में। पहला कहाँ है? कंगन में। अब Tourist डेस्टिनेशन की अगर हम बात करें, अब देखो पेपर में एक क्वेश्चन आपको पता है, अमरनाथ या अमरनाथ केव कहाँ पे है, पहले मेरे को ये बताओ जल्दी से। लेकिन पहले मेरे को ये बताओ कि एग्जैक्ट अमरनाथ केव किस डिस्ट्रिक्ट में है, जल्दी से बताओ, फिर हम लोग इसको आगे चलेंगे। अब आप लोग कब से मैं बोले जा रहा हूं, अब आप लोग भी बोलो कमेंट बॉक्स में, तब से बहुत सारी जगहें आप लोग कर रहे हैं, किस जगह में है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, पहले ये बताओ।
अनंतनाग। लेकिन अब याद रखना, अगर पेपर में पूछा गया ना क्वेश्चन कि अमरनाथ को जाने की एक इजी अप्रोच कहाँ पे है, to the Amarnath cave has made the district world renowned. Easy approach अगर पेपर में लिखा गया तो उसका आंसर आप लोग मार्क करेंगे गांदरबल। ठीक है, ये चीज आप यहाँ पे याद रखना, पहला पॉइंट। ठीक है, शॉर्टेस्ट रूट जो है या फिर जो इजी अप्रोच है वो कहाँ से है, वो गांदरबल से है। सोनमार्ग बहुत इंपॉर्टेंट है, हजार से ज्यादा बार मुझे लगना है मैं लेक्चर्स में बोल चुका हूँ। मिडो ऑफ गोल्ड किसे कहा जाता है? सोनमर्ग को कहा जाता है। मिडो ऑफ फ्लावर्स किसे कहा जाता है? जल्दी से बताओ, और किस डिस्ट्रिक्ट में, अब आप लोग भी बताओ, मैं आंसर ही लिख रहा था यहाँ पे। किसे कहा जाता है जल्दी से अब आप लोग बताओ, बड़ा हो गया, मैं बहुत देर से बोल रहा हूँ, अब, अब आप लोग बोलो। मिडो ऑफ फ्लावर्स किसे कहा जाता है, जल्दी से आंसर बताओ, और किस डिस्ट्रिक्ट में है दोनों चीजें। जो बच्चा आंसर गलत मार्क करेगा उसको मैं इस लेक्चर से बाहर निकाल दूंगा। पहले जल्दी से इसका आंसर बताओ। बारामूला, गुलमर्ग, चलो सही है। और पहली बार हुआ है डेढ़ हजार बच्चे अभी क्लास को देख रहे हैं। तैयारी यहाँ से पता चलती है कि कितनी अच्छी जा रही है सबकी। और मुझे पता है सभी लोग नो योर डिस्ट्रिक्ट देख के आए हैं, फिर भी रिवीजन के लिए बैठे हैं। मनसबल लेक आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो एक डेरिवेटिव है मानसरोवर लेक की। खीर भवानी टेम्पल आपको गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको नीलगढ़, थिजवस, ग्लेशियर, गत्सर लेक आपको सब यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट पे। आ, देखो कुलगाम बडगाम मैं आज तो कवर नहीं करूंगा, ये तो मैं फॉर श्योर कंफर्म आज बता रहा हूँ, ये तो अभी तो मैं फिलहाल अभी तो नहीं करूंगा। कुलगाम बडगाम पे आने से पहले हम दो छोटी डिस्ट्रिक्ट्स पे चलते हैं, जो कि हमारी काफी ज्यादा कंटेंट उसमें नहीं है, बट क्वेश्चन आसानी से बन जाता है जो पेपर में आता है, क्योंकि बडगाम और कुलगाम बहुत बड़ी डिस्ट्रिक्ट्स हैं। पहले हम लोग अभी बात करेंगे पुलवामा और शोपियां के ऊपर, ठीक है। पुलवामा और शोपियां पे चलते हैं। काउंट करें जरा कितनी हो चुकी हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। अब अनंतनाग भी हम कर चुके हैं, दस दस हो चुकी हैं। पुलवामा भी करेंगे अभी, शोपियां भी करेंगे, फिर देखेंगे अगर हिम्मत बची तो आगे चलेंगे। आ जाओ अब यहाँ पे पहले शोपियां पे चलते हैं। शोपियां की अगर हम बात करें, ये हिस्टोरिकल टाउन था और काफी एक इंपॉर्टेंस थी इसकी मुगल टाइम पे। लेकिन जो पेपर में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है वो ये पूछता है कि शोपियां का पुराना नाम क्या था। पेपर में ये क्वेश्चन आ चुका है, पेपर में क्वेश्चन बनेगा वापस से। शोपियां का पुराना नाम था शीन ए वान, जिसे हम लोग फॉरेस्ट ऑफ स्नो के नाम से भी जानते हैं। यानी कि जो मीनिंग है शीन ए वान का, उसका मतलब है फॉरेस्ट ऑफ स्नो। अभी भी आप लोगों ने देखा था, अगर आ, मैं गलत नहीं हूं तो, जो भी रिसेंटली अक्टूबर में तेईस अक्टूबर स्पेसिफिक डेट, जो अभी जिसे नेचुरल डिजास्टर ही डिक्लेयर किया गया था, बर्फ गिरी थी, सेब की खेती लोगों की खराब हो गई थी, शोपियां में बहुत ज्यादा फर्क पड़ा था लोगों को। अब यहाँ पे क्या है, छह जो वजारत थी, यानी कि जो छह एडमिनिस्ट्रेशन थी, जो हेडक्वार्टर था कश्मीर में, वो उनमें से एक थी। लेकिन जो क्वेश्चन में बनेगा, शोपियां का जो एंशिएंट टाउन था कश्मीर का, हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलती है इंपीरियल रोड, जिसे हम लोग आज की डेट में कहते हैं मुगल रोड। पहला पॉइंट, ठीक है।
इसके अलावा इमाम शाही हमदान की अगर हम बात करें, इन्होंने एंटर करा था कश्मीर वैली को to spread the message of Islam. It has decade of old road connectivity with Anantnag as well as Kulgam. अब लेकिन यहाँ पे हम आएंगे जो डायरेक्ट पूछा जा सकता है क्वेश्चन, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें यहाँ पे, आ, the district has the privilege of having holy relic of Prophet Muhammad S A W at Khanqah Pinjora. Most important, direct पूछा जा सकता है कि किस जगह में आप लोगों को होली रेलिक देखने को मिल सकता है आज की डेट में, बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो आपसे डायरेक्ट पिंजोरा के बारे में पूछा जा सकता है, या तो खानका, या तो आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में पूछा जा सकता है। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें apple bowl of the state के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये काफी ज्यादा फेमस है हॉर्टिकल्चर सेक्टर के लिए। मैंने आपको जो स्टोरी भी बताई आपको यहां से भी याद हो जाएगा, शीनेवान भी और एप्पल बॉल, क्योंकि काफी सारी जो चीजें हैं, आ, वो आप लोगों, अगर बात की जाए एप्पल टाउन के बारे में, अब एक एस्पिरेंट ने ही यहाँ पे लिखा है एप्पल टाउन की अगर हम बात करें वो कौन सा है, वो है आपका सोपोर, ठीक है। नेक्स्ट Tourist डेस्टिनेशन की बात करें, पीर की गली, Hirpora wildlife sanctuary, Nansar lake, Mughal road, ये सब आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगी, ये सब आपको देखने को मिलती है कहाँ पे, शोपियां में। बात करेंगे अब हम लोग सीधा पुलवामा पे, ठीक है। एप्पल टाउन कौन सा है, वो सोपोर है, मैंने बता दिया। पुलवामा की अगर हम बात करें, देखो छोटी डिस्ट्रिक्ट है, ऐसी डिस्ट्रिक्ट मुझे बहुत पसंद आती है, एक पेज में सारी कवर हो जाती है और सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो यहीं से निकल आते हैं। पहला पॉइंट अगर हम बात करें, टोटल चार हेमलेट्स की अगर हम बात करें, चार कस्बों की बात करें, मलिकपोरा, दलीपोरा, चटपोरा और डंगारपोरा जो थे, ये थे चार को कंप्राइज करके बनाया गया है। Initially it was a tehsil headquarter, जिसका मतलब क्या था यहाँ पे, निट टुगेदर, यानी कि चारों को मिला के, चारों कस्बों को मिला के एक टाउन की शेप देना, एक विलेज की फॉर्म में लाना। अब निट टुगेदर को डिस्क्राइब किया जाता है पनवान में, पनावान में, कश्मीरी लैंग्वेज में। और इसका मतलब क्या है, इसका नाम क्या बना, और ये क्वेश्चन पूछा गया है। पनवा गाम जो है, अब गाम बेसिकली यूज किया जाता है कश्मीर विलेजेस के लिए, जिसको बा-, बा-, बाद में पुलगाम के नाम से किया गया और बाद में इसका नाम बना पुलवामा। पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि पुलवामा का नाम क्या था पहले, गांदरबल का नाम क्या था पहले, रियासी का नाम क्या था पहले, ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, तो ये चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ पे Economy और सब चीजों के ऊपर हम नहीं जाएंगे, ये नहीं पूछा जाएगा कि किस पे ज्यादा डिपेंड करती है, एग्रीकल्चर सेक्टर पे करती है, राइस प्रोडक्शन के लिए काफी फेमस है। अब यहाँ पे एक चीज याद रखना, ये क्वेश्चन अब पूछे नहीं जाते, बट आपको बता दूं अभी आज की डेट में करंटली जब मैं ये लेक्चर बना रहा हूं एक मार्च दो हज़ार बाईस को, अगर कोई बच्चा इसको बाद में देखेगा, अगर ये चेंज हो जाएगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मत लिखना। पुलवामा आज की डेट में राइस बाउल ऑफ कश्मीर है। पुलवामा से पहले कौन सा था, पुलवामा से पहले कौन सा था, अब ये आप लोग बताओ। पेपर में नहीं आएगा बट मैं आपको यहाँ पे चीज कर रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन जो ये हर जगह पोस्ट में देखते रहता हूँ ये आती है। इससे पहले कुलगाम था लेकिन अब कुलगाम नहीं है, ठीक है। अगर राइस बॉल ऑफ कश्मीर पे क्वेश्चन बनेगा तो उसका आंसर होगा पुलवामा। दूसरी चीज, इसे कहा जाता है आनंद ऑफ कश्मीर। क्यों? क्योंकि लार्जेस्ट मिल्क प्रोडक्शन होती है इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में, इस यूटी में, जो जम्मू कश्मीर यूटी है उसमें सबसे ज्यादा लार्जेस्ट मिल्क प्रोडक्शन होती है कहाँ पे? पुलवामा में, जिसकी वजह से इसे कहा जाता है आनंद ऑफ कश्मीर। ये जो पॉइंट्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा पॉइंट जो अभी मैंने आपको बताया सैफरॉन। सैफरॉन अगर आपको देखना है, क्वालिटी सैफरॉन आप लोगों को चाहिए तो वो आपको कहाँ पे मिलेगा? तो वो आपको मिलेगा पुलवामा में। और इसे क्या कहा जाता है? इसे ही अभी हाल ही में जीआई टैग भी दिया। लैंड ऑफ सैफरॉन अगर पूछा जाएगा तो वो भी क्या है? पुलवामा। देखो ये तीन पॉइंट्स है और मैं आपको बता दूं इन तीन पॉइंट्स पे हर एक शिफ्ट में अप्रोक्सीमेट एक एक क्वेश्चन आया है। पाम्पोर बहुत इंपॉर्टेंट है जगह जो है, saffron is mainly grown in Karewa lands of Pampore. ये पेपर में पूछा गया है किसमें? पंचायत Accounts Assistant में। ये अब मैं आपको दिखा रहा हूं, जो बच्चे कहना ना कि फाइनेंस में नहीं आएगा क्वेश्चन, मैंने अभी आपको दो क्वेश्चंस अभी तक डिस्कस कर दिए यहाँ पे। एक मैंने आपको जो जम्मू में मुबारक मंडी पे क्वेश्चन था और एक ये पेपर में आया था। पेपर उठा के देख लो अभी आप बेशक इस लेक्चर के बाद। इंपॉर्टेंट श्राइन्स और Tourist Dest की अगर मैं बात करूं तो आपको खानखा ट्राल दिखेगा यहाँ पे, ज्वालामुखी टेम्पल देखने को मिलेगा जिसे जो ख्रियू पुलवामा में है। इसके अलावा आपको अवंतीपुरा का टाउन देखने को मिलेगा, अवंती वर्मन के नाम पे है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, बन सकता है पेपर में। तरसल मरसल लेक, अगर तरसल मरसल लेक भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने कर लिया है यहाँ पे एक दो और डिस्ट्रिक्ट्स को कवर, तो गांदरबल भी हो गई, पुलवामा भी हो गई और शोपियां भी हो गई। बडगाम रह गया है हमारा, कुलगाम रह गया है, बारामूला, कुपवाड़ा। अब आप लोग मुझे बताओ कि अभी हम इसको कंटिन्यू करें या बंद करें। जल्दी से एक बारी आप लोगों का पोल जान लेते हैं, जल्दी से बताओ कि क्या इस लेक्चर को कंटिन्यू करें या बंद करें। बच्चे कह रहे हैं कि ग्यारह बजे तक कंटिन्यू करते हैं, तो चलो ग्यारह बजे तक कंटिन्यू करते हैं फिर। अब अगर सोचा है तो कोशिश करेंगे कि हम इसको, अब, अब कुछ बच्चे यहाँ पे थक चुके हैं, देखो डेढ़ घंटे से मैं बोल रहा हूँ, आप लोग सिर्फ सुन रहे हो यार। आ, जल्दी से बताओ। तो चलो यहाँ पे कुछ बच्चे कहने की कंटिन्यू, चलो ठीक है ग्यारह बजे तक कंटिन्यू करते हैं, दो घंटे की क्लास हो जाएगी, फिर उसके बाद बंद कर देंगे। कोशिश करते हैं करने की। हम लोग चलते हैं यहाँ पे अब पहले बारामूला, बांदीपुरा, कुपवाड़ा वाली साइड। कुलगाम बडगाम पे बाद में आएंगे क्योंकि उनका बहुत ज्यादा History है, उस पर थोड़ा सा लेट आएंगे। अब बारामूला के ऊपर हम लोग चलेंगे पहले डिस्कस करने के लिए। एक सेकंड रुको, मेरा सिस्टम भी अब हैंग हो रहा है।
तो अब यहाँ पर हम बात करेंगे बारामूला के ऊपर। बारामूला के ऊपर अगर हम बात करें तो सबसे पहली चीज आप लोगों को पता होना चाहिए, बारामूला को फाउंड किसने किया था? ये फाउंड किया गया था राजा भीमसेना के द्वारा, ठीक है। पहला पॉइंट 2306 बीसी में इसको किया गया था। ये भी गेटवे टू द वैली कहा जाता है। किस साइड से? ऊपर की साइड से। मैप पे देख लो, ये आपको बारामूला देखने को मिलेगा, यहाँ से इसको भी गेटवे टू द वैली कहा जाता है। दूसरी चीज यहाँ पे अगर हम आएंगे, आप लोगों के फेवरेट जो विजिटर हैं वो भी यहाँ पे हैं, ह्यून सैंग। लेकिन पेपर में ह्यून सैंग पे क्वेश्चन नहीं आएगा, पेपर में क्वेश्चन बनेगा ब्रिटिश हिस्टोरियन के ऊपर जिनका नाम है मूर क्राफ्ट। इन्होंने भी विजिट किया था बारामूला को, और ये बेसिकली कहाँ पे है, ये जो आपने देखा होगा मैप में भी, मुजफ्फराबाद जो पाकिस्तान में है और जो रावलपिंडी जो पीओके में है उसके बिल्कुल साथ में है, और इसीलिए बनता है गेटवे टू द वैली। अब यहाँ पे आ जाओ, मैप में थोड़ा सा देख लो, यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा मुजफ्फराबाद और यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा रावलपिंडी। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, इस पे चलते हैं, थोड़ा सा स्क्रीन को एडजस्ट कर लूं पहले, ठीक है। मुजफ्फराबाद पीओके है, रावलपिंडी पाकिस्तान है, ये थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया, इसको ठीक कर लेना। अब being a gateway to the valley, Mughal empress had special fascination for Baramulla. अब यहाँ पे क्या है, अब दो चीजें मैं आपको बताता हूँ। देखो अभी राजौरी में मैंने एक पॉइंट आपको यहाँ पे स्किप किया, बट मैंने आपको पहले बताया था जब मुगल थे उन लोगों ने क्या किया था, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने इस रूट को फॉलो करते थे कश्मीर में जाने के लिए। राजौरी उन्होंने क्या बनाया था, राजौरी उन्होंने बनाया था अपना हॉल्टिंग स्टेशन, ठीक है। वहां पे रुकते थे, आराम करते थे, वहां पे डेवलपमेंट्स करवाते थे, राजा भी खुश थे, सब खुश थे, उनको भी आराम हो जाता था। अब दूसरी चीज अगर हम बात करें बारामूला की, वहां पे भी क्या था, एंटर करने के लिए काफी सारी चीजें आप लोगों ने देखी। अब अगर डोगरा रूलर्स की हम बात करें तो डोगरा रूलर्स ने अपना हॉल्टिंग स्टेशन कहाँ बनाया था, उन्होंने बनाया था रामबन में। इसको हम रामबन में डिस्कस करेंगे थोड़ा सा और। अब नेक्स्ट की अगर हम बात करें, यहाँ पे ये पॉइंट देख लेना, ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है अभी रिसेंटली 1589 में जब एम्परर अकबर ने एंटर करा था वैली में, आ, किसके थ्रू, पाखिल के द्वारा, और बारामूला में कुछ दिन बिताए थे। तारीख हसन के अकॉर्डिंग इस टाइम पे जो सिटी थी उसको डेकोरेट किया गया था लाइक अ ब्राइड। पहला पॉइंट, ठीक है, पहला पॉइंट आपको यहां पे याद होना चाहिए। दूसरा पॉइंट आपको मैं और बता दूं जो इंपॉर्टेंट है, जहांगीर ने बहुत बार विजिट किया था कहां पे, जहांगीर ने इस जगह पे विजिट किया था बारामूला में काफी बार, 1620 एडी में यहाँ पे रुके भी थे। इसके साथ ही अब आपको ये क्वेश्चन जो याद रखने हैं, बारामूला काफी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रखता है, ना ही सिर्फ मुस्लिम्स के लिए बल्कि किसके लिए, जो सिक्स्थ सिख गुरु थे जिनका नाम था श्री हरगोबिंद सिंह जी, उन्होंने भी इस जगह को विजिट किया था। तो इसी वजह से ये जो क्वेश्चन है पेपर में बन सकते हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन आप लोगों को अभी तक नहीं पूछा गया। बारामूला पे, जहांगीर पे पूछा गया है, आप लोगों को अकबर पे पूछा गया है, लेकिन अभी तक आपको श्री हरिगोबिंद सिंह जी पे क्वेश्चन नहीं पूछा गया। तो ये आने के चांसेस हैं। 1620 एडी में सिक्स्थ सिख गुरु जो थे इन्होंने विजिट किया था और ये काफी इंपॉर्टेंट प्लेस बन जाती है सभी के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें फिफ्टीन सेंचुरी की तो यहाँ पे मुस्लिम्स के लिए इंपॉर्टेंट बनती है, क्योंकि जो फेमस सेंट थे सैयद जानबाज वली, उन्होंने विजिट किया था अपने कंपेनियंस के साथ और उन्होंने बारामूला को ही एज अ सेंटर चूज किया था अपने मिशन के लिए। ये क्वेश्चंस अभी तक नहीं बने, फिफ्टीन सेंचुरी और ये 1620 के अभी तक नहीं आए। चांसेस ये हैं कि आपको ओएमआर बेस में देखने को मिल सकते हैं। ये नहीं कह रहा कि आएंगे ही आएंगे, बट पता होना चाहिए। और इसी वजह से हिंदू मुस्लिम सिख्स के लिए ये काफी एक इंपॉर्टेंट साइट जो है वो बन गई थी। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, ओल्डेस्ट और काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है गेटवे टू द वैली है। कब तक था? 27 अक्टूबर तक। उसके बाद इंडिया का पार्ट बना, महाराजा हरि सिंह ने साइन करा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को 26 अक्टूबर उन्नीस में। इसके बाद Tourist डेस्टिनेशन की बात करें तो सबसे important tourist destination current affairs की फॉर्मेट में है गुलमर्ग। गुलमर्ग क्यों है मैं आपको बता देता हूं। मिडो ऑफ फ्लावर्स के नाम से जाना जाता है। फायरिंग रेंज है यहाँ पे, जिसको विद्या बालन फायरिंग रेंज के नाम पे कर दिया गया है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स हाल ही में हेल्ड हुई है गुलमर्ग में, जिसमें विनर था जम्मू एंड कश्मीर। ये चीज याद रखना। जो बच्चे कह रहे हैं बस इसके बाद हम देखेंगे, एक बारी मैं वापस से पोल कंडक्ट करा लूंगा, पहले पढ़ लो। सोपुर की अगर हम बात करें, सोपुर के बारे में अभी हम लोगों ने पढ़ा, आ, ये भी आपको कहां पे देखने को मिल जाता है, ये भी आपको बारामूला में देखने को मिलेगा। आ, इसके अलावा खिलान मार्ग, फिरोजपुरा, निंगली नाला भी आपको यहां पे देखने को मिलेगा। ठीक है, अब सोपुर के नाम के ऊपर भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो सुया इंजीनियर थे, यानी कि अवंता वर्मन, अवंता वर्मन के जो उत्पला डायनेस्टी के थे, उन्होंने फाउंड किया था सोयापुर, जिसका नाम बाद में सोपुर बन गया गया था। ठीक है, तो चलो अब यहाँ पे आ, जो बच्चे यहाँ पे आधे घंटे से बोल रहे हैं ना Cut off डिस्कस कर दो, वो तो इस सेशन के उससे हो गया बाहर। ठीक है, अब जल्दी से बता दो, एक डिस्ट्रिक्ट हमारी हो गई है, कुपवाड़ा बांदीपुरा भी आज करें या खत्म करें इसको, जल्दी से बता दो आप लोग। चलो अब जो बच्चे कहने की बस करो, तो चलो अब ज्यादातर बच्चों का यही आ गया कि बस करो, तो अब हमें रुकना ही पड़ेगा। ठीक है, तो अब रुकना पड़ेगा क्योंकि मैक्सिमम बच्चों की भी बस हो चुकी है। बारामूला हम लोग कर चुके हैं, अब जो बाकी की डिस्ट्रिक्ट्स बच गई हैं वो हम लोग कल कवर करेंगे। कोशिश ये थी कि आज ही हम लोग करेंगे कवर, बट कोई बात नहीं, अब जितना हो सका हम लोगों ने मैक्सिमम आज कवर कर ली है, बाकी हम लोग कल कर देंगे। तो चलो bye bye, take care, all the best. आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। पेपर में गारंटी मैं आज भी लेने को तैयार हूं कि आप लोगों को देखने को मिल जाएगी।
अब बच्चा लिख रहे हैं एनर्जी सीक्रेट क्या है, तो एनर्जी सीक्रेट कुछ नहीं है। अब ये है कि सिलेक्शन होनी चाहिए आप लोगों की, <laughs> नहीं तो ये सब हमारा मिट्टी हो जाएगा जितना भी मेहनत अभी तक हम लोगों ने करी है। बट मुझे पता है कि आप लोगों में से ही सिलेक्शन होगी। आज भी यहाँ पे कहना हूँ कि maximum selection finance Accounts Assistant में उन्हीं बच्चों की होगी जो हमारे साथ तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि डेढ़ साल से हम लोगों ने बिना एक दिन का गैप लिए बहुत एफर्ट डाले हैं। आप लोगों ने भी बहुत मेहनत की है, हम लोगों ने भी बहुत एफर्ट डाले हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी मेहनत, ये सारे मैराथन लेक्चर्स आप लोगों की रात रात भर की दो दो घंटे की क्लासेस एक ना एक दिन ज़रूर सेंस बनाएगी। आज हम लोगों को लग रहा है कि क्या पागलपन है, दो घंटे की क्लास हो गई, ढाई घंटे की क्लासेस हो रही हैं। ये सब चीज़ें एक दिन प्रॉपर सेंस बनाएगी। जब हम लोग पीछे मुड़ के देखेंगे कभी लाइफ में, तब हमें रियलाइज होगा कि हाँ हमारी मेहनत वेस्ट नहीं गई। तो ना मेरी मेहनत वेस्ट जाएगी, ना आप लोगों की मेहनत वेस्ट जाएगी। तो बस इसी उम्मीद पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। अगर आप लोगों को टेस्ट देना है, लेकिन मैं अब आपको यहाँ पे एक चीज़ बताऊं, आज फर्स्ट मार्च है, तीन मार्च के बाद कोई बच्चा टेस्ट नहीं देगा। आप लोग सिर्फ रिवाइज करेंगे। तीन मार्च को मैं लास्ट मिनट स्ट्रेटेजी लेके आऊंगा इस पेपर के लिए। तो बस मेहनत करो, पढ़ते रहो, क्योंकि अब लास्ट ओवर चल रहा है। अब यहाँ पे हम लोगों को जितना ज्यादा रन बना सकते हैं उतने बनाने हैं, लेकिन शांत दिमाग के साथ। तो चलो आज का सेशन यहीं पे खत्म करते हैं। बहुत अच्छा लगा आज के सेशन को, और ये आज तक का मेरा सबसे लंबी क्लास है, डेढ़ घंटे दो घंटे की, और जिसमें अभी दो, अभी भी बारह सौ तेरह सौ लोग लाइव देख रहे हैं। तो चलो bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। कल हम लोग करेंगे, इसको भी कवर करेंगे, कोशिश करेंगे, और, अ, जो History के एमसीक्यूज करें उसको भी कवर करेंगे। तो चलो bye, take care, all the best, have a nice day. January February के जो जम्मू कश्मीर के करंट अफेयर्स हैं वो भी आपको, अ, थर्ड मार्च को मैं ले आऊंगा, ठीक है। तो क्लासेस मिल जाएंगी। तो I hope आपको रिवाइज हो गया होगा सारा का सारा जितना अभी तक आज हम लोगों ने पढ़ा है। तो मिलते हैं जल्दी ही नए लेक्चर के साथ। Have a nice day, bye bye, take care.